वक्रतुन्द महाकाय सूर्य कोटी समप्रभा निर्विग्नम् पुरुमे देव सर्वकाली सुसर्वना झाल कोटी समप्राइब। झाल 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 आनन्द महल आनन्द महल इतना सड़ा हुआ बाजी है बंबई है बंबई इतने हर चीज उल्टी हो दिये जुबड़ पट्टी दे नाम होता है सुन्दर नगर ते समुदर दे किनारे बसी चाल दानाम होता है तडिया महल तुसी थे नाया हो ना दीरे दीरे साब समझ जाओगा दीरे दीरे नहीं में अर्चीज जड़ से समझ जाता हूं लट्डू सिंग जी मैं समझ गया हूं कि मेरा ये जो दोस्त है ना इसने अपनी उकात की सबसे जगाद चुन ली है औरहों एपने नगरी में किसमत आजमाने के लिए किता पकड़वा क्यों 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 निकाल ला इना इंदर से निकाल ऊपर से निकाल उपके आपके मेरा यार है राज सो थैंक्यू जी ओए बंबय आपने आपी टिप ले लिए दर्वासा कोल के घर में आगए वह बड़ा गटी अगर ओ यार मोहन यार बहुत कमाल का घर बनाया तुने यार ये टेलिविजन टेलीफोन वो फ्रिज ग्लास सौसर वह बास यह अपना गरीब खाना यार अब जूतारा में रहता है तू तेरे सामने जू का समुंदर है उपर आसमान के तारे बगल में फिल्मी सितार है मतलब कि तो भी मैं अपने आपको नसीव वाला समझूंगा अलो चटाई क्यों भई किसलिए चटाई जब घर पे बिस्तर तकीया तो वाई कराई फो चटाई तो तो एमोशनल हो गया ठीक है अगर तू चाता है के मैं बिस्तर पर सूओ और तू चटाई पर सूए तो यह तेरी कि योगे आगे से किराई की बात नहीं करूंगा चाय बना दे मास्टर आदमी है तू और जल्ली बना ना फिर चलके तेरा ओफिस भी तो देखना है मुझे चांता तो खुल गया राज यह हमारी करम भूमी हां वो तो ठीके लेकिन अपना ओफिस है कहां ओफिस यह रहा वेरा ओफिस कुरसी टेबल टाइप राइटर किताब छतरी एक और कुरसी आफिस यह आफिस है यह मोहन तुझ ग्रेट आदमी यह यार मतलब तुझ अच्छा कासा बेवकूव समझता था तुझ तुझ बहुत इंटलिजेंट निकला यह कंसेट किसका है बीरा हाट बंगला बड़ा चालू आदमी है यह मतलब के मैं तुझे बेवकूव समझ रहा और तुने मुझे वे कुछी दिनों में यह जो कंसेट ना यह सारी दुनिया और दुनिया के बड़े-बड़े लोग एक दिन तुझा इस चत्री के नीचे मिलेंगे बैठा थैंक्यू यार अरे वाने वाने इधर बैठ इधर मेरे बगल मेरे बगल मेरे थैंक्यू पर इंवाइटी में तो आज तेजपाल साब का के शुरू होने वाला है इसलिए तेजपाल साब को न है शायर के मशूर बरिस्टर बहुत ही तेज आदमी आज कोट में अर्गूमेंट करने वाले चल्ट वी विल टेक सम लेसून फ्रॉमिं कुछ सीखने को मिलेगा अब इतना बुरा वक्त आगया क के दूसरों से सिखने पड़ेगा चल्ट वोलता तो चल्के देख लेते आजा अरे रुप तो सही आफिस तो बंद कर लूँ बंदो गया चल्ट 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 योर अनर हर सुबूत हर गवाह यह साबित कर चुका है कैंथोनी बुरूटों का खून इस मासूम दिख उननीस साल के उमर में खून करने जितना खतरनाक हौसला रखता हो वो आगे चलकर क्या नहीं कर सकता यार जिस तरह से इस पबली प्रोसिक्यूटर ने इस मासूम लड़ के खिलाब जिरा किये इस चमन को तो के बचाई नहीं सकता बहिया जिसे कोई नहीं बचा सकता ना उस इसे कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए सजाए मौत यौमर खायद लेकिन इससे पहले कि आप अपना फैसला सुनाएं मैं इस 19 साल के मास्टूम कातिल के बारे में अधालत को कुछ बताना चाहता हूं यूर लॉड़ शिप वेने पर अपने साथ साल की उमर में नहरू चा उसे के पैस्त्रा आफ साथ साल की उमर में हाँ सैकेंडरी में मैच में पूरे स्टेट समसे आधा नंबर हासिल कि और जिस एंथिनी ब्रेटो का फून वा है वारा साल की उमर में उस पर चोरी थ tari बलाक कर्ना शुरू कर दिया है 20 साल की उमर तो उसमें पहला डाका डाला और 27 साल की उमर तक उस पर कतल के चार इल्जाम लग चुके थे और अगर ये खून ना हुआ होता तो आज एक बहुत बड़ा गैंक्स्टर होता ड्रक्स की स्मगलिंग कर रहा होता और देश के दुश्मनों के साथ मिलकर चाहिद गड़दारी भी कर सकता है लेकिन इस नाज समझ की वज़त से देश ने एक होनहार गुंडा खो दिया यूर ओनर यूर लॉड़शिप इस 19 साल के मासूम को मौत की सजा मिलनी ही चाहिए क्योंकि ये जीकर क्या करेगा पांच एक गोल्ड मेडल ओर जीत लेगा पर लिकर इंजिनियर डॉक्टर या साइंटिस्स बन जाएगा और इन सब को हमारे देश की क्या दो हो था यूर लॉड़शिप पर एक बार जिन हालात में खून हुआ उन हालात में अपने आपको र सब्सक्राइब करने की कोशिश की इत्ते फाकन उसवर घर पहुचा इसने वही किया जो इस दुनिया का कोई भी छोटा या बड़ा ताकत और या कमजोर इंसान अपनी बेहन की जद बचाने के लिए करता जवाब करता जो मैं करता जो अधालत में बैठा और भाई करता इस इसने अन्थनी ब्रेटु का खून कर दिया यॉर हॉनर इस चूबूर यार हुम् माइन लोई टेजपाल साथ एक में अधर इससर पीज यार वहां ये टेजपाल बड़ा कमाल का बंदा है अरे भाई तभी तो ये खेरिंग के लाक रुपे लेता है क्या बात करता है किसी भी केस को स्टडी करना एक अच्छे वकील का फर्ज होता है और यह वाई होमवर्क इसके वगल में हैंटम डैप को लड़का को नहीं वह इसका दामाद है आदर्श अच्छे सारी बाते चोड़े इतना बता कि ये तेचपाल साब को दूसरी बेटी भी है है ना दो दो मेटियां है और उसकी शादी हो गई नहीं पर तू की बूछ रहा है नहीं उसके दूसरी बेटी के लिए मेरे पास एक और वकील दमाद है कौन है मैं ये कौन है बहुत बड़ा आदमी है तू नहीं समझेगा ओ मैं मतलब तू है पर तू उसे बिना देके शादी कर लेगा यार तू बड़ा बेखुव आदमी है ये तो अंडस्टूड सी बात है कि अमीर आदमी की बेटी है तो खुबसूरत होगी राज एक बात है यार तू बहुत ही मांस्ट्र आदमी है तू इस्टि on this when Yesche तो आपको ले कर दुबारा चाहण बनाते हैं। क्या कर रही है देखिए माफी चाहता हूं ये कबड़ा कितना ही अच्छा क्यों नहों आप ये पैन कर देखिए अरे आप ट्राइ कीजिए ना एक भापता हो मैं आपको अगर राज कपुरची जिन्दा होते ना तो आपको लेकर दुबारा सत्काम श्यम संदरम बनाते जी मेरा मतलब है कि इन कपड़ों के साथ है आप ट्राइक कीजिए ना प्लीट अके थैंक्स पैक कर दीजिए अरे क्या कर रही हैं आप कमाल जी आपको देख लेते तो कितना नाराज हो जाते हैं माल में कमाल कॉन अमरोई जी पागिजा फिल्म नाइदी जिन्होंने रिल क् आपने हीरों को डायलोग देते हैं कि तुम्हारे पाओं बहुत ही खुबसूरत है यह जमीन पर नहीं इन सैंडल्स में और और भी खुबसूरत नजराएंगे यहां देखे किने खुबसूरत है कमाल की बात है आपने जो कुछ भी बेचने की कोशिश की मैंने सब कुछ कु कोई बात नहीं मेरे शकल ही ऐसी है जी हां मैं क्या कोई भी दोगा का सकता है अज़ा आप तो जा रही है मगर मैं आपके जिंदेगी में बुढ़ापे की तरह आऊंगा जो एक बार आता और उसके बाद आता ही जाता है हुआ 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 है हुआ है मुझ को एसा हाल भाई जानना माई जाहिए गोल गोल चहरा हो आखे पिलारी अलम या भेज गोई रूप की तिज़री मुझ को एसा हाल भाई जानना माई चाहिए मुझ को एसा हाल भाई जानना माई चाहिए हाई दिल मेरा कहता है लड़का हुएसा सहरी शहर मेरे नो कुई बैसा हाई सोने का बंगला हो चादी की कारी लाप सावा लाप की उसने बादी हो सारी रबद को दम नहीं चड़ूगा मौका जाने ना दूगा मिले एक बारी उसका स्टेंडर्ड भी हाई चाहिए मुझको ऐसी हाई फाई एक लगाई चाहिए एक लड़का जाहिवे खास खास हो यह लड़ी यह पास पास लाखों में एक दिवाना हो हर बत रहे मेरे आसपार उसको संद दिहाई चाहिए मुझको ऐसा हाई फाई जैन्द माई चाहिए मुझको ऐसा हाई फाई जैन्द माई चाहिए राज सपने में तु कुछ भी देख ले लेकिन हकीकत में तेजबाल की बेटी से तेरी शादी होई नहीं सकती अरे अगर उसकी बेटी से मेरे शादी नहीं ना तो मैं जान देदूंगा गाडी की नीचे आ जाओंगा इसके आ का जाओंगा मैं गाडी की नीचे आ गया राज कर लेटा यार और कर लेटा ने बैकर बैठा और भाई सब कैसे हो गया आप चलिए अर कुछ ने गाड़ी तेर जा रही थी ना दो हट ने तुटी होगी जाना कुछ ने हुआ आप चलिए चलिए ज़िए राज तु आके बैठ मैं पीछे बैठता हूं पिछे क्यों बैठ आपको दुख नहीं रहे हैं तोड रहे हो चोट यहां लगी तो दर्द वहां का सब्सारी आप अरे घपरा नहीं कोई बात नी यह तो मामूली से चोट है मैं दो दिन की दवाई लिग देता हूं तुम एकदम ठीक हो जाओगे हैं तुम्हारा नाम बताओ फटा-फट है और इसे सुबे शाग ये क्या है यह बैसाखी किसलिए चोट मुझे लगी दर्द मुझे हो रहा है पैसा भर रहा हूं फिर भी पूछ रहे हैं बैसाखी किसलिए कमाल है चोट पाओ में लगी है सर पे लगी है मेरा तो जो भी कदम है, वो तेरी राख वो माई गॉड आपको क्या हो गया कोई बात निए थोड़ा से हैरलाइन फैक्चर हुआ है डॉक्टर साब कहते हैं कि पंदरा दिन में ठीक हो जाओंगा पंदरा दिन आप मेरी वज़े से इन पैसाखियों पर आपकी वज़े से मेरा कोई पाप आड़े आओ गया होगा मेरे नहीं गाड़ी तो मैं तेज चला रही थी I'm so sorry आपको अपनी गलती का एसास हुआ ना जी सजा भुगतना चाहती है आप जी बिल्कुल क्या कर सकती हूं मैं आपके लिए प्लीज मुझे निचे टैक्सी तक छोड़ दीजे क्या बात कर रहे हैं आप मैं अपनी गाड़ी मे अब काना अगर Ja MO altar समल के समल के समल के हाँ एक मिनार एक में मट रुख चाहिए हा? के समल के रुख चाहिए रुक जाए रुख चाहिए म Refer नहीं मैं समाल लँगी आई अपकर रहते हैं आट्या चश्या समल कर कोई बात है काफी तकलीफ उठानी है पुड़ी यहां वेटी पैचे पैचे एक मिर्ट हाँ यह तस्वीर जी यह मेरे गुरुजी की तस्वीर है मगर मैंने तो आपको इनके साथ पहले कभी नहीं देखा जी मैंने भी इनको कभी नहीं देखा मगर यह हमारी वकालत के दुनिया के बेताज बाश्चा है इनके केस को स्टड़ी किये वगर कोई आदमी वकिल बनी नहीं सकता जी मगर आ आपको अपने डारी से मिलाओंगी मैं इनसे मिल सकूंगा अफकोर्स ही विल मीट भी अफकोर्स ही मतलब हाव सुट आप यहाँ आप यहाँ आज नहीं फिर कभी मैं फिर आऊंगी आप अपना काल रखिएगा आओ मैं तुम्हें भालक छोड़ देता हूं मैं चली जाओंगी नहीं आप देखिएगा जनाब इस बैसाकी को पकड़के उस बैसाकी के सहारे अगर मैंने आपको अपनी बैसाकी ना बना लिया तो मेरा नाम भी राज नहीं नमस्ते सर वो आप से थोड़ा काम था क्या वो नपजीवन ससाइटी का केस आप ही लड़ रहे है तो वो केस हमारे खिलाफ है सर हम हम वहीं के टेनेंस हैं तो मैं क्या करो देखिए वैसे भी कोर्ट में केस लड़ने के हमारी ताकत नहीं है और आपके हमने केस जीतना बहुत ही मुश्किल है अगर इतनी अकल है तो केस क्यों लड़ रहे हो घर क्यों नहीं खाली करते हैं घर खाली कर देंगे तो फिर हम जाएंगे कहां मुझसे पूछ के मुंबय आयते हैं अब आप लोग जा सकते यहां से देखे देखे ऐसा मत कीजिए वाकिल साहब देखे भगवान आपको तो इतना खुछ दे रखा है बैसो के खातिर हमारे सर से हमारी छट मत चीने आप हाथ चोड़ते हैं हम आपके आगे अगर हाथ जोड़ने हैं तो मंदिर जाके जोड़िए पर अब तो भगवान भी आपकी कोई मदद नहीं कर सकता है देखे बात तो सुनिए एक मिनट जीजाजी यह लोग आपके पास इतनी आस लेकर आए हैं और आप इंकी मदद करने की जगाए ने धुदकार रहे हैं क्य है जीजाजी ऐसे एक आदमी को मैं जानती हूं जो आज की तारीक में सच्चाई के बल्बूते पर न सरफ लड़ सकता है जीत भी सकता है विशी ओल्ड़ बेस्ट आप बेफिक्र रहे हैं आपका घर घर है कुछ इडिया का खुसला नहीं जो अपने घर की सफाय में कोई न लेड़े थे यह राइट और वैसे भी मापुर्शों का यही कहना है कि सच्चाई के लिए कोई भी चीज छोड़ी जा सकती है मगर किसी भी चीज के लिए सच्चाई को छोड़ा नहीं जा सकता आइविल विन इस केस मिस्टर आनल महत्रे आप जिस जगह में रह रहे हैं वो जगह आपने कब और कितने में खरी दी 1977 में 25,000 रुपए पगड़ी पे मतलब आपने खरी दी नहीं थी उस जगह पे आप किराए पे रह रह रहे हैं मिस्टर वचानी कौन है वो तो बिल्डर है मेरा मतलब मकान मालिक और उन्हें जगह खाली करने की आपको कितने पैसे की ओफर दिये मतलब दस गोना ज्यादा जिदे आप में पैसे दिये थे उस है अब मेंगाए भी तो बढ़ गई है सर आखिर आप चाहते क्या मातरे साब घर के बदलिखार अचा ये बदाए आज आज आप कोट कैसे पहुंचे टैक्सी में कोट पहुंचने के बाद आपने टैक्सी का क्य कि इस बादिया छोड़ दिया क्यों छोड़ दिया उसमें कबजा क्यों निंघ उसके माली क्यों नियुकर इवन जाब जाखे हुशक्ञ यह उनर इस पॉइंट को नोट किया जाए इन्होंने खुद किराए के चीज का मालिक नहीं बना जा सकता फिर ये किराए के मकान के बदले में मकान कैसे मांग सकते हैं मेरे क्लाइन ने थाई लाग रुपए का ओफर दिया है यह तो इनकी दर्या दिली है मैं तो यह ही चाहूंगा कि मेरे क्लाइन को इंसाफ मिले बैट इस ओल यॉर ऑउनर डिफेंस को कुछ कहना है राज गो गुड़ लग चल चल छुटी कर दे सबकी डिफेंस कुछ कहेंगे गट अप गट अप सर कर दे भूब अप मिसर मलोथरा आर्यू आर्यू आर्लाइट हाँ इए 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 साह हुआ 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 पर पर अब है जो अब है अब कर अब कर दो पर अब है अब इसमा लोतरा आइप आपकी तब यह ठीक नहीं है आपको दबा लीजिए कोटी जट्जन फॉर लंच फोगेड़ बाइब बैच जो राज अधर अंतर है तो बाहर कर ना कोशिश करो हम कर सकते हैं नहीं राज तिरको हो क्या तरको यार यार मेरे को एड़ेक कर दिया तुझे क्या होगे इसको अगर आपको मुंबई से दिल्ली जाना हो तो आप कैसे जाएंगे प्लेन से मान लिजे आप प्लेन से जा रहे हैं रस्ते में एमर्जेंसी लैंडिंग हो जाती है आपको जैपूर उतर कर ये कहा जाता है कि आप डबल पैसे ले ले लिजे मगर आप किसी प्लेन टेक्सी है बसक बंदबस कर लीजे तो आप जाएंगे नहीं क्यों मैंने प्लेन का टिकेट खरीदा है मैं स्टी से क्यों जाओ एरलाइंस को मेरे लिए दूसरे प्लेन की व्यवस्ता कर देनी चाहिए आपके लिए दूसरे प्लेन की व्यवस्ता क्यों होने चाहिए क्योंकि Airlines वाले Passenger को rains die winter में किसे छोड़ सकते मैं लोर्ड अगर मुंबरी से दिलीन के बीच की सफर में किसी ओ जोड़ा नई जा सकता तो जिननीगी के सफर में किसी को बीच मजदार में कैसे छोड़ा सकता थे मिश्टवांचा नीए आपने तो सिर्फ इने चूने और इट से बनाएवा मकान दिया था, वगर उसे घर बनाया इनों नहीं, अपनी भावनाओ से, अपनी जजबात से, उसके साथ जुड़े हुए हैं, इनके बच्चों की पैदा होने की खुशिया, इनके बुजर्गों के घुजरने का गम, इनक इस दूसरे इंसान का घर चिनने का हाग कैसे दिया जा सकता है, और मैं यकीन के साथ के सकता हूँ, कि आप खुद भी ऐसा नहीं होने देंगे, and that's all, you are not. राज, बड़ा बाच्चनाथ भी है, यार, यार, गले लग जाए, यार, गले लग जाए, देखे, हम इसकी फीज तो नहीं दे सकते, लेकिन ये, ये थोड़े से पैसे हैं, हम सब की दुआएं समझ के रख लीजी, देखे, दुआएं पैसों से नहीं तोली जाती, मगा फिर भी इस केस की जीत की आदगार के बतौर में ये पास रुपय का नोट रख लेता हूँ, तैंक यू, जैसे आपकी मरसी, मेरी पहली कमाई, सत्यमेव जैते, पर आप ये मुझे क्यों ले रहे हैं, इसलिए कि जीत मेरी नहीं, तुम्हारे विश्वास की है, तुमने इस लड़ाई के लिए मुझे चुना, आगे जब भी मैं सच की लड़ाई लड़ूँगा, तो तुम्हें याद करूँगा, और तुम इसी तरह से मुझे हिम्मत देती रहना, राज, राज, ये रज़त है, फ्रीलांस रिपोर्टर, अपने प्रोग्राम में अच्छे-च्छे कोट के फैसलों की धजिया उड़ा के रख देता है, और रज़त ये है, राज, मेरा दोस्त, होश्यारपूर का सबसे होश्यार वकील, मैं चाह सका, थैंक ये सर, थैंक ये, अपनी जीत के बारे में कुछ कहना चाहेंगे आप, दरसल ये केस मेने कानूनी दाव पेच या किताबों में लिखी दफाहों से नहीं लड़ा, ये केस मेने दिल से लड़ा है, और मैं ये मानता हूँ, कि जो भी चीज जिज जिन्दगी में द चोकरे से, डाड़ी, यू शुडव बिन देर, उसने जो आग्यूमन दी, आइमीन जच के सामने जो स्पीच दी, अपने जी जाजे भी कुछ नी कर सके, डाड़ी, वो आपका सच्चा शागिस है, एक लव्य की तरह आपकी तस्वीर की सातना करता है, ये रेली लव्य लव थैंक यू डाड़ी, सर मैं कमिन सर, सर प्रणाम सर, प्रणाम, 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 ये क्या कर रहे हो भई, सर मैं आपका बहुत बड़ा फैन, और मेरा यकीन मनी है, के नील आमस्टाम को भी चांद पर पहला कदब रखते वे इतनी खुशी नहीं होगी, जित सोमार मतलब, I mean I'm fasting, सर, तुम इन बातों में यकीन रखते हो, सर मेरा यकीन सिर्फ देवी देवताओं को खुश करने के लिए नहीं है, बलके मेरा ऐसा मानना है, के हिंदुस्तान के आवधी के 50 क्रोड अमीर लोग अगर कभी-कभी अपना एक वक्त का खाना छोड़ दें, तो 25 क्रोड गरीब लोगों को दो वक्त का खाना मिल सकते हैं, इस ब्रिलियंट, इस ब्रिलियंट, सोनम तुमारी बहुत तारीफ कर रहे हैं, बतारी कि तुम केस कमाल के लड़ते हो, सर यह भी आप ही की तारीफ है, मेरी? जी सर, कैसे? सर, मैं law college के दिनों से ही आपकी जीत तुमने वे काले कर और घंडा का reference लेकर ही यह case जीता है, कमा, मतलब तुमने मेरी cases के references को लेकर मेरे शिष्ची को अरा दिया, सर, आखिर एक शिष्ची में और एक भक्त में फर्क होता है, सर, और मैं आपका भक्त हूँ, ओ मैं तुम्हें एक offer देना चाहता हूं, भाई, सर यहां से, मैं एक social service center चलाता हूं, जहां पर गरीब लोगों को ऐसी advice देता हूं, वहां पर तुमारे जैसे होनहार और दिल के साफ इंसान की जरूरत है, तुम दो चार घंटे निकाल के वहां पर मदद करो, वहां तुम पैसे तो नहीं मिलेंगे लेकिन दुआएं बहुत मि जाता है, गजब का शुरूरा आदमी है यार, फोकट में ही काम करना लना चाहता है, और ससुरे ने एक बार भी नहीं पूछा, कि बेटे तेरा उपवास है तो दूद पीले, फ्रूट खाले और भई पानी पूरी लगा रहा भई, जी साब, इससे पहले है कि मैं ब्योश हो लेकिन मुझे मजबुरन तोड़ना पड़ा, तोड़ना पड़ा, हाँ, इस बिचारे गरीब की बीवी भी मार है, और मैंने जब इसे कहा कि तुम उसे मदद लेलो, तो इसने लाग कर दी, बड़ा खुद्दार आदमी है, कहता कि मेरी बीवी मर जाए कि लेकि में भीक नि साथ हूँ, मुझे भी लगाना भाया एक प्लेट, और सुनो, सब ठीक हो जाएगा घबराना बत, पचीस-थीस लगाना प्लेट है, पचीस-थीस, ऐसा नहीं हो कि इसकी बीवी ठीक हो जाए और हम बीमार पड़ जाए, ऐसा नहीं होगा सर, जिनकी नियत साफ उनकी पेट स सकता है, बहुत ही इमानदार और नेखलाग का है, मैं सोच रहा हूँ कि किस दिन इसको खाने पर बुलाया जाए, हाँ, ताथ ग्रेट, लिट सुन आज हो एक हाँ, हाँ मारो ना भई यह कौन चाहर रास्ते के बीच में, ड़ाध इनक दाट सर राज, प्लाज था यह नहीं अब यहां कैसे भाई आप यह क्या करे हैं बस सर में अपने क्लाइट के पास आया वह था अच्छा हमारे महले में भी क्लाइंट ढूंड लिया कौन से घर पर आया थे वह अपना सामने ग्रीन वाला है ना अच्छा आपने चतुरवेदी साब का गारे वह ना वह लाल वह तो क के सामने रहेंगे हासता है यकीन माली मैं भी यह चारा था वैसे भी कल इनसे मिलने के बाद में भगवान से दुआ कर रहा था कि पता नी भगवान इस महापुरुष के दर्शन दुबारा कप कराएंगे महापुरुष मैं हूं और उन्होंने सुननी मेरी आज मुलाखात हो आजकर भगवान बहुत सुन रहा है मेरी जो बांगता पट से मिल जाता है कई आपके लिए कुछ मागू बेटे भगवान का दिया सब कुछ है बस इसके लिए अच्छा सा दूला मांगो तो संजें को दूला मिल गया रेली यह तो आमें तुम्हें कुराना साब के घर तक हुआराना अरी खोराना जिसके घर पर तुम जा रहे हो कुराना जी सर में चला जाओगा वैं पाधियात्रा करते कुछ सोचते सोचते चला जाओगा यूप्रीण स़र्डेया जाओवाई शेला जाओगा इच्छाइम की जाए यह जए हूच्छाओ सम्की चाहें होजए आपको अपर क्यों नहीं सब लोग अंधर करें तुम लोग हां कारे तुम लोग हम तो पीछे रहते हैं पीछे तुम्हें पगार पीछे रहनी की मिलती है आगे रहनी की खुराना साब को बोलके छुटी करवा दूंगा सबकी सुबास से फोन कर रहे हैं कोई फोन कर नहीं उठा रहा आप लोग अब करेखणे मेरा मुझे देख रहे हो बंगला खोलो मैं उनका वकील लूं और सुनों कोई नोख रहीं यह निए अंदर है उसे कोऊ कि मैरे नहानेवाने का बंदोस करें मिरे खाने का बंदोस करें तेरह पैसे भी नहीं हां खुराना साब दे गया थे पताया नुने फिर भी अगर केस का फैसला हमारे हाग पे नहीं होता तो हम क्या कर सकते हैं हमेशा जीत हमारी हुए एक आदी हार से क्या फरक्त परते हैं सवाल हार या जीत का नहीं है सवाल एक बेगुना इंसान को इंसाफ दिलाने का है आप जैसे जीनियस नहीं सोचना पड़ेगा सर वही तो सोचो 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 कर नहीं तो केस हार जाएंगे वेटा लगता किसी जबर्दास केस की डिसकेशन चल रही है कई तो मैं बी कुछ कंट्रीबूट करूं आपका बोलना जोरी था क्यों यह किसी चाल का मुकदमा यह पार्टनर्शीब की डाफ्टिंग नहीं चल रही है मुदर केस की डिसकाशन हो रही है और इस डिसकाशन के लिए सब्सक्राइब केस को लेकर परिशान हो रही है वही तो बात है यार समझ भी नहीं है यह मनौर्थ आंबे वही है ना जिसके साथी ने उसके पर जान लेवा आमला किया और उसने अपने सेल्ट डिफेंस में उसका मटर कर दिया वगर सर जच को इस बात पर करना बहुत तीन साल से सजा काट रहा है चोरी के लिजाम में और उसके जितने केस की जितने आई विटनेस है वो सारे के सारे गुन्यागार है और पॉइंट यह है कि अदालत किसी गुन्यागार की बात कर विश्वास क्यों करेगी तुम्हे तो इस केस की सारी हिस्टी मालूम है, खुट, सारी खबरे रखते हुआ सर मैं आपका चेला हूँ और चेलों को गुरु की हर बात की खबर रखनी चीए खबर रखने से कुछ नहीं हो दाराज साब, मसला यहां केस चीतने का है उसका हल भी है मेरे पास, मेरे पास एक ऐसा सबूत है जिससे जजच के सामने पेश करते ही यह बात साबीत हो सकती है कि सेल्फ डिफेंस में आदमी किसी का भी मुर्डर कर सकता है कैसे? ऐसे! साब! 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 यह क्या बत्तमीजी है राज? यह बत्तमीजी नहीं आदर साब यह सबूत है और इस सबूत को जच साब के टेबल के पर रख देना है वो भी बिल्कुल तुमारी तरह रियाक्ट करेंगे और उसके बाद जच साब को सिर्फ एक सवाल पूछना है कि अगर आप जैसी सूजबूज वाला आदमी अपनी जान के खत्रा पाते ही सबसे पहले खत्रे को खत्म करने का काम करता है तो मनोरत आमबे जैसे आज में सेल्फ डिफेंस में किसी का कून कर दिया तो क्या गलता है वाँ वाँ मेरे बच्ची वाँ ब्रिलिल्ट टू कूल अटू कूल डेडली तुमारे जमाग में ऐसी आइडी आते कैसे है याँ सर में आपका चेला हूँ मैंनी सोचूंगा तो कौन सोचेगा आपका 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 क्या सोच रहे हो राज कुछनी तुम्हें देखकर बच्पन की एक बात याद आगी मेरे बारे में बच्पन में अक्सर मेरी माँ मुझे परियों की कहानी सुनाय करती थी और मैं मासे हमेशा पूछता कि मा क्या मैं कभी किसी परी से मिल पाऊँगा यभी ने मा के पास मेरी इन बातों को जवाब न होता आज अगर मास जिंदा होती तो मैं तुम से उसको मिलाता और कहता कि देखो मा मेरी हकीकत में मुलाकात एक परी से हो गई दर अरे अंख मेंचो और कुछ मंगो देखो तारा तुटा तारा तारा तुर। तुम इन बातों में विश्वास लखते हो तुम ही लगता है कि तूटते हुए त suppression को देख़ो घुमांगो मिल जाता है अब तक तो नहीं पता, मगर मैंने जो मांगा, अगर मुझे मिल जाए, तो सबसे पहले तुमको पता लगेगा. चले? चलो. छोटी मेम साथ, ये डारी राज साथ की है, लगता है वो इसे भूल गए है. अच्छा? जी. तेंक यूव. जी. हम. Monday. Sona आज आई तो जरूर, अपने हमेशा के वक्त पर. पर Sona का मूड आज ठीक नहीं था. मैंने पूछा Sona का गुस्सा किस बात पर? उसकी आखों में दो आसू उपराए. कहने लगी, वज़ा तो तुम जानते ही हो. मैं सब कुछ देख सकता हूं, मगर Sona की आखों में आसू नहीं देख सकता. महान प्यारे, यह समझ लो के शहर के सबसे बड़े वकील तेजबाल फस गए मेरे जाल में. आज सुबा से लेकर शाम तक मुझे बेटा-बेटा कहकर जबान नहीं थक रही थी उनकी. और मैं अपने दिल में बोल रहा था कि बेटा नहीं बाबुजी, दमाद बोलने की आदाट डैलो. अरे दमाद तो तब बनेगा न जब बेटी मानेगी. अरे वो भी मान जाएगी. जब पेड़ी हिल गया है तो फल तो गिरी जाएगा अपनी जोली में. और राजा मत देख, जागते हुए सपने मत देख, जा भई, रात बहुत हो चुकी है, जाके सोजा. अरे अभी कहा, अभी तो वो आने वाली है. क्यूँ, प्यार का इकरार हो गया है, क्या? नहीं, अभी तक हुआ तो नहीं है. तो फिर इतनी रात गई का टाइम पूछने आने वाली है? नहीं, उसके दिल में दर असल मेरे लिए प्यार बहुत है, लेकिन आज उसका इकरार करने आने वाली है वो. चलना, कितना बोर करेगा तेरी भावी अभी दोर बेल बजाने वाली होगी, बाई. बाई. यह आप अपनी डाइरी हमारे फिर्म हास पे भूलाए थे. ओके, बाई. बाई दो वे, यह सोना कौन है? सोना के बारे में जानना चाहती हो तो इतमनान से बैठका सुना होगा, क्योंकि यह एक लंबी दास्तान है. आओ. Excuse me. यह सोना का नहीं मेरा हाथ है. Oh, I'm sorry. पता नहीं है, यह सोना की बाप निकलते हैं मुझे क्या आई है न? मुझे क्या हो जाता है? बस यह समझ लोग के मैं जिंदगी हूँ तो सोना सासे. मैं अगर दिल हूँ तो सोना धरकन. मैं अगर प्यास हूँ तो सोना… पानी है. Exactly. मैं अगर फूल हूँ तो सोना खुश्बू. मैं अगर दर्द हूँ तो सोना आ. समझ गई, समझ गई. आप टीवी हैं तो वो रेमोट हैं आप जूता हैं तो वो सौक्स हैं आप प्रशर क्वै तो वो सी टी है और भी कुछ बोलेंगे आप सुनो तो सही पदा नहीं है सोना के बाद निकलते हैं मेरी दुनिया वहीं कि धम क्यों जाती है अच्छा बहुत मुहबबत करते हैं उसे मुहबबत कि बस यू समझ लो कि इस नाम के इर्द गिर्धी मेरी दुनिया बसी बहुत सुन्दर है दिखने में सुन्दर बोलकर बेज़ती मत करो मेरी सोना की प्लीज प्लीज सोना तो अती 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 देखिए मैं जा रही हूं बहुत रात होगई यह मैं फिर कभी आऊंगी मेरी सोना के तारीफ में एक रात तो क्या कई राते कट सकती हैं देखिए मैं फिर कभी उनसे परस्नली मिल मिलवाएंगे ना आप मुश्किल लगता है मागर फिर भी कोशिश करूगा वैसे सोना जी की एक तस्वीर है मेरे पास देखना चाहेंगी आप जी जरूर मेरे सामने मत देखेगा प्लीज क्यों मुझे शराम आती है सोना की तस्वीर इसे आ नहीं घर ले जाकर खोला फोलों से भी नाजुक है मेरी सोना कलियों कलियों हम दाना डाले और मचली न फसे यह तो हो इनी सकता है सोना पंखा मैं हवा हूं सोन है सोना है सोना ऐसी है सोना थो तो सिर्फ मेरी कल्पनाह है और इस कल्पना का हिस्ससा इस आएनों में खुजनी की कोशिश बहु हां अरे अब शर्मादी रहोगी कि आगे भी पड़ोगी अरे पड़ो तो एक चोटा सा काजल का ठीका लगा लो मेरी नजरों से अपने आपको देखोगी तो नजर लग जाएगे सोना कैसी है? सोना ऐसी है? सोना बहुत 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 कुछ है एक लड़की दीवानी सी दिल ले गई ले गई ले गई इसमें क्या बोलो यारों? है मेरी खता अरे नई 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 ये तो होता ही रहता है यह जाहत है दीवानी क्या कुछ को नहीं पता? एक लड़की दीवानी सी दिल ले गई ले गई ले गई इसमें क्या बोलो यारों? है मेरी खता अरे नई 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 ये जो होता ही रहता है यह जाहत है दीवानी क्या कुछ को नहीं पता एक लड़की दीवानी सी करती है रोज रस्ते पर दिखती है जुन्फ लहराती फिरती है होट मुसकाते रहते हैं बात आखों से करती है अगर नजर तुम को आ जाए, पता तुम उसका ले लेना अगर ऐसा ना हो पाया, हमारा नंबर दे देना 5212 क्या क्या था, नंबर भी भूला देखो इसमें क्या बोलो यारो, है मेरी खता अरे नई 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 ये तो होता ही रहता है यहीं चाहत है दीवा नहीं क्या तुझको नहीं पता एक लड़की दीवानी सी ओए ओए क्या बात है की अई इसके जो हां decent thanks हम परवाने उसकी सुर्प के दीवाने उसके सतके में अपना सर जुका कर जल जाना जाने दिल उसकी राहों में ये मिट जाने को करता है इसमें क्या बोलो यारो है मेरी खता अर नई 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 ना ना ये तो होता ही रहता है ये जाहत है दीवानी क्या तुझको नहीं पता एक लड़की दीवानी सी दिल ले गई ले गई ले गई इसमें क्या बोलो यारो है मेरी खता अरे नई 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 ये तो होता ही रहता है यहीं चाहत है दीवाने क्या तुझको नहीं पता करें अब तुझको इसलाम सर अब यह किसके कौना ऐसर जिने आपने बेज़ा था वह वकील सहाब मैंने हैं मैंने किसी वकील को नहीं बेजा लेकिन सर वो तो कल से आयो वे हैं और बड़े मजे से रह रहे हैं कमाल है पहले लोग फुटपाथ पर कबजा किया करते थे अब बंगले पर कबजा करने लगें देखने तो सही कौन है कुराडा साब तो इतना मानते है मुझे मुझे से पुझे पकर एक लास पानी नी पीते है मसलब अगर तुमें वो दो दिन न मिले तो बिजारे प्यासे ही मर जाएं इतना मानते हैं आपको इतना मानते हैं भाई मैं उनका फ्रेंड फिलोस्फर और गाइड हूँ यहने के दुनिया की कोई भी प्रॉब्लम हो जाए उने इस कंदे पर सा रख कर रोते हूँ कंदे पर से हाथ अटालो यह कंदा आमने खुराणा साब के लिए रिजर्व रखा हुआ है कौन है यह कुराणा साब आप वाड़ प्लेजर्ट सर्प्राइज प्लेजर्ट माइन यह आपके नेवर है तेजपाल जी उनकी बेटी है सोनम प्रिसरा आप चलके फ्रेश हुए ना सर मैं जर्फ रैडी होके मार खाने मेरे मिलने आता हूं करते हैं एक्स्क्यूस जानता हूं तुम को नोर मेरे घर को अपना घर बना के क्या कर रहे हो सर मेरे नहम राजमलोतरा पेशे से वकील हूं पेचपाल जी की बीटी से मुझे प्यार हो गया उन पर इंप्रेशन पर जिस काम के लिए आये हो वो किया भी या फिर यहां वहां किया हाखने में लगे हुआ है ज़रूर एक ना एक दिन बहुत तरक्की करेगा अच्छा डैडी अब चले अब तो इनके परमात्म हो परमात्म हो विश्वात्म हो जब भी मेरी रोमांटिक स्टोरी लिखे जाएगी उसमें मस्या कर और आपिका होगा बस बस यार अब मेरे सामने ये मखन के दुकान मत खोलो हमने भी जवानी मैं से बहुत से खेल के ले हैं हां बस उन देनों की याद में आज तुम ये बैंस और अब ये यह ओंड़ा टैक्सी नियी तू इसमें क्या कर रहा अरे राज यह टेजमात सामने ते रही गाडी बेची है सो नम की शादी के बारे में डिसक्शन करनी के लिए बुलाया है क्या बात करता हैं एप ट्रियों को यानता है मादो टिलर है ना हां कोई श मेरे फार्म हाउस में यूनों दो तिन किसम के आलू उखते हैं अगर महां से राज वेटा अच्छा हुआ तुम आगे सर आपने मुझे बुलाया था सर आधर्श ने अपने कजन से सोनम की शादी की बात चलाई है इसलिए लोग चले आया है उस दिन तुमने सोनम के लिए भगवान से दूला मांगा था भगवान ने तुम्हारी सुनली इसलिए मैं चाहता हूं कि तुम लड़के से मिलो यह सब दुआओं की वज़े से हुआ है आधर्श बिटा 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 राज को महमानों से मिल बादो बिटा बिटे नमस्ते राज साहब आए वेरी गुड चैपी इसक्यूज मी राज सही वक्त पर आयो तुम्हारी सिटुएशन पर राज कपूर साहब ने गाना लिखा भवरे मैंने खिला फूल और फूल को ले गया राज को और यह रहा राज को आये मैं यह राज चोटे मड़े वकील है एफिडेपिट बनाते हैं अगर तुम्हें कोई काम देश से करवा ले ना मैं चाहता हूँ कि हमारे लोग भी बीस-पचास कम है क्यों राज साहब मैंने ठीक कर हाई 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 तो कैसा लगा मेरा सोनू सुन्दर या अती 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 सुन्दर जरा लेवल पर आ जाएंगे आप जी ज़रूर जी अच्छा लड़का बढ़िया है नाज ज़्णा सधी नहीं उसकी मेरी तरह जटना भांबलशनाल दोहुँद्ट्रतन बढ़िया है अच्छी नहीं लगी नहीं एच्छी है आज़ नाग बाल भी सही होते न तो आदमी लगता बिचारा वो थोड़े कम है बाल थोड़े से बहुत ज़दा कद ज़्यादा कम नी कम से कम मेरे जितना तो न चीए थे न कम है तो भार सल खड़े तो अच्छा नहीं लगएगा नी पता नियुक्त अदरजन नुक्स निकाल कर तूटते हुए तारे को देकर मनत मांग सकते हो, कलपनाय कर सकते हो, आइने भेज सकते हो, दुनिया भर की बखवास कर सकते हो, लेकिन मुझसे दो सेंटेंस नहीं बोल सकते हैं I love you, Sona. I want to marry you. नहीं, उन साब के सामने तुम जाकर नमस्ते, नमस्ते जी, कैसे हैं आप, करते रह गए. ये भी नहीं सोचा कि तुम्हारे ऐसा करने से मेरी शादी कही और हो जाएगी. नहीं, जानू, नहीं न सोना, नहीं न सोना बाभा, नहीं नहीं नहीं, I love you, I'm sorry. I love you too. I love you. इस पर सारी गलती तुम्हारी भी तो है. कैसे? तुम भी अपना आयना लेकर बैड़गी, इतना भी नहीं, कि अपने काल के उपर तीर लगा कर साभीत कर दो, इशारा कर दो, कि तुम्हारे पापा है ना, मैं अपने पापा से तो बात कर सकता. अरे तो करो ना यार, सोना, तेरी बेबी, जानो, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I love you नवावा. अरे पहले बता दिया धाना राज के लिए, मुझे भी कोई अतराज नहीं, लेकिन लेकिन बेटे एक बार उससे बीकंभा उससे तो पूछनो, उसको रिष्टा-मनजूर है कि नहीं? मुझे मनजूर है! मुझे मनजूर है. राज को भी रिष्टा मंजूर है, तुमको भी मंजूर है, और कपाल करते हो लड़का घर में बैठा और तुम बाहर डून रहे हो, चलो सब को मीठा खिलाओ, मूह मीठा कराओ, और तुम मेरा मूह में किलाओ, और चाहवाज लाओ, बिटा लाओ, जीते रो मुवारा को, मैं भी इस गर का दमाद बन गया, और मैं जानता हूँ कि तुम वो को खास कोशी नहीं होगी, मगर तुमारी सिस्टूशन के पर मुझे भी राजकपुर्जी का एक और अच्छा गाना याद आ रहा है, फिल्म मेरा नाम जोकर का कहीं आग न लग जाए, कहीं आग न लग जाए मालिया है जाँ तेरा, अपन लेदी खोता ओं, मालिया है जाँ तेरा, अपन लेदी खोता तुम मेरी होना पालिया है प्यार तेरा अब नहीं खोना ओ मेरी सोना तुम मेरी होना बड़ी हजरतों से तुझे देखती हो तेरे दिल में अपनी जगारों दसी हो मेरा प्यार तुछ से सदा ये कहेगा मेरा तिल है तेरा तेरा ही रहेगा अच्छा लगता है जानू फिर से न होना मेरी सोना तुम मेरी होना मेरी सोना तुम मेरी होना दिवानी हो तेरी तो अप्वला बना ले इन आखों में मेरा सपना सजाए मताय कर चुका हूँ तुझे ही चुनूंगा कसम है तेरी तेरा तूला बनूंगा कब लेकी आज़ बारा देल का होना अज़े कब लेकी आज़ बारा देल का होना बला नेरी सोना तुम मेरे होना तुम मेरे होना पालिया है प्यार तेरा अब नहीं खोना ओ मेरे सोना तुम मेरे होना ओ मेरे सोना तुम मेरे होना यहार कुछत लग रही है आप स्माइल प्लीज प्रकाश सहाब यस एस होठो आप फोटो कीशते रहें यस के पैसे कॉण देगा आप ही देंगे सर तो फिर मायमानों की पोटो कीशते रहें जिर फैमिली अलों की फोटो नहीं कीशेंगे जुंबना सराल देन बात है ने मतलब एक फोटो हो जाए ऐए आए आए सौरी सौरी हाहा हा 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 ह हा हा हम जैसे घटिया लोग कैसे अपने सब्सक्राइब राज तु वाकई में बास्टर आध्वी है यार तुने जो सोचा वो कर दिखाया आधर्श की तरह तेरी गेम भी सक्सेस्पल ओगई यार तु कहा आदर्स की गेम को मेरी गेम से मिला रहा है उसकी वाइप को देख ऐसे लगता जिसे कोई छोटा बरगत का पेड़ खड़ा है क्यों असा रहा है आदर्स ने शादी नहीं किये समझो था एक्सप्रस का टिकेट कटा है और उनको देखो ब्लाइंड केला मगर और सडीवी चाल में रहा कर सबने ठीक से नहीं आते हो ना तो मेरे बंगले में आकर सोना शुरू कर दो क्योंके नीली चत्री वाले ने अमारे सर पर ऐसी चत्री खोल दी है कि तरे दोस्त राज है ना जिंदीगी में राज करेगा राज तु वागते ही में वाश्टे ही क् क्यों में सोय रहा था तो जागता ना स्टाहे नहीं सmother रहा था क्यों नहीं सोय मेरा बच्चाropolis इसलिए मिंचल भी कल दक जो सपने गयता था हार सारा हकीकत में बदल गये सुग पिश्चर्णाय बेवे नहीं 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 ॥ै मैं टेखो सुबर सुच्भ रूम आप चलो मैं भी चलकर अपनी प्रॉपर्टी का मौईना तो कर लूँ देखूं तो सही केक रात में किन किन चीजों का मालिक बन गया हूं कि यह जूस का ले जाना वही आदर्श साप के कमरे में आदर्श कल से जो नाश्ता है ना पहले मेरे कमरे में आना चीज़ हम जी हम ठाट है राज साब की आध बस्ती के अंदर पानी गम चाय पीते थे और आज औरेंज जूस भी फीका लग रहा है पटाणी क्या होगी एक रा आप जैसे बुच्छा रहे है बहुत मुस्करा रहे है बबबजी हाँ मैंने आपसे कहा था ना कि आपकी बैटी की पैसाकी बना के में अपके घर में कुछ जाऊँगा गुजा ना तीन है मर्द की जबान हाँ बताएं बगले कितरे आपके पास चार उसमें से तीन दो मैने मैं ले लिए चली एक आपको दे दिया अब अजया आपको आफिस तो मेरे अनीमून से लोटते ही अपना आफिस खाली कर दे ना इसमें इतनी चौकनी की क्या बात है हां आपके सारे क्लाइन मैं सभाल लूगा आप बुद्रू हो गया है अब छोड़ी अपनी जगा वरना क्या है मैं बात करते हैं अगाडिया काफी घडी कर रखी है मायदान में लोने अपने जवानी में काफी रूमांटिक रह होंगा हमारे ससुर जी यह गारी तो में अपने आफिस आने के लिए रख लूँगा यह ले जाऊँगा मैं कभी गुमने फिरने के लिए अपने इस साथ निकला करूंगा इसमें, अच्छी है काफी, हाँ, ये गाड़ी में अपनी सोना को दी दूगा, और वो मैं दे दूगा नौकरों को, सबजी आप जिया लाया करेंगे उसमें जाके इसमें भीजा रहें, और बाकी बचा वो आदर्श, उस साले को तुमें आटो में बेज चल लेगी, ये इतने सारे कपड़े लेकर को जोल रहे हैं, नहीं बाबा, मानी मून नहीं अपने घर जा रहे हैं, बस्ती में, अच्छा, बस्ती में चल रही हैं, तुम बस्ती में रहोगी, तुम बस्ती में की रहोगी, मेरा मतलब है कि तुम वहां कैसे रह पाओगी, जै तो यहां घर के दामाद बनके रहोगे, ना, बीए गुड़ बॉइन गेट रही हो, कै? बीबी, सोना, समझा को रहो ना, देखो, अंगुलिस्तान का फूल जो होता है, वो रेकस्तान में कभी पलप नहीं सकता, ज्यादा से ज्यादा क्या होगा, लोग यही कहेंगे, कि मैं घर जमाई बन गया, सुन लूँगा, सहलूँगा मैं, तुम्हारे खातिर, तुम्हारे प अपने पती में ढूंगती है, जिम्यदारी का एहसास, सच्चाई, इमानदारी, सब कुछ, बस भगवान ने मेरी सुन ली, और इसलिए, जहां तुम रहोगे, वहां मैं रहोगी, जिस हाल में रखोगे, उस हाल में रहोगी, लेकिन तुम्हारे सम्मान के साथ, कभी सम्झा पता नहीं करूँगे, ठीक है? ओ, कम ओन, स्माइल बेबी, आफ टो पक्ट, लव यू, बाइ, अंकल, अपने सोनों के बहकी हुए बाते हैं तो सुनी होगी, आए, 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 I'm so proud of you my son, सोनम कितनी खुछकिसमत है, जो तुमारे जैसा पती मिला, उसने मुझे बताया कि तुम्हे मेरी दाफर मेरी जाइदात में कोई दिल्चस्पी नहीं है, तुम्हे एक self-suff石 coalition, self-made इंजान बनना चाहते हो, मेरी सारी चिंताएं दूर हो गई अब मैं सोचता हूं कि सारी दॉलत आदस को दे दूँ जैदाद उसको दे दूँ और खुद रिटायर हो जाओं माने शिंद्गी इतना काम किया है कि अब मैं चाहता हूं अपने फार्म हास पे चला जाओं वहां आलू ऊगाओं भीणडी उगाओं तुम लोगों को अपने हाथ से उगाई विफी ताज दाजी सबसी बेजूं क्यों कैसा लगा मेरा प्लैन तुमको बिटा कैसा लगा प्लै मैं आते चाती रहूंगी दीदी देखो ना जो लो भी जा रही है यह क्या आप सबको छोड़ कर जा रही है इंद इसके बिना घर सुना हो जाएगा बिल्कुल सुना हो जाएगा डैडी भी बिचारे अकेले रह जाएंगे या पर बहुत अकेले हो जाएंगे किने दुख्या बात है ना नहीं इसमें दुख्या क्या बात है यह तो खुशी की बात है सोनम अपने पती के घर जा रही है हुआ है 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 आप रो रहे हैं आप रो रहे हैं ये प्रोमिश्य यू आ आप कृइuse आ आने तेरए ले कमाया है तो एक बार फिर से सोच ले कि तू यहां से ऐसी ही जाना चाहती है या मैं तेरे लिए नहीं दैड, ये सब तु मेरा पती मेरे लिए फिर लादेगा, उनका तो सपना ही है to be like you, he wants to be a self-made man, हाँ यहां से जाने से पहले मैं आपसे कुछ मांगूगी, जरूर, मांगू, प्ली इस तो बुड़व का अश्रिवबाद भी लानत लग रहा है मुझे, क्यों ठाए दिन के सुल्तान, लुट गे तेरी रियासत, बड़ा खुश लग रहा है बे, खुशी की तो बात है, खेल तो तो तुने बहुत अच्छा खिला लेकिन अफसोस, लास्ट बॉल पे राना उ बची बात इस दोलत की, तो सोना जैसी प्यार करने वाली लड़की के सतके में, मैं इसकी दस गुना दोलत तुझ जैसे घरीब की छोली में डाल सकता हूं, और हां, जो जीज लेने के लिए मैं यहां आया था, वो मैं लिये जा रहा हूं, तेजपाल जी का नाव, और एक ब बहुत ही जल्द, इस सड़क पर जो सबसे बड़ा बंगला होगा, वो राज मलोतरा का होगा, जिस विल्डिंग में तुम्हारा ओफिस है, उसके टॉप फ्लोर के पर जो सबसे बड़ा ओफिस होगा, वो राज मलोतरा का होगा, और जो सिगनल पर सबसे बड़ी काड़ी र जानू, दो मिनिट के लिए ठेरो, मैं तुम्हारे सौगत के तैयारी करके आता हूँ. मैं भी आती हूँ, ना? डोन्ट हर्ट मैं फीलिंग, जानू. शादी के बाद पहली बर घर आ रही हो, ना? अच्छा. ओए, मुन्डू, चाहे बेजएक! अरे, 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 ये क्या देख रहा हूँ, मैं? सुदामा की कुटिया में भगवान शिरीक किशन परसनली बदा रही है. मजाक मुत कर, यार. अरे, मजाक तो आप कर रहे हैं? तेजपाल के दामा, तीन-तीन बंगलो के मालिक, मेरी कुटिया में क्यों बंगलो में रेनोवेशन चल रहा है, क्या? रेनोवेशन है रेवुलेशन चल रहा है. मेरी पत्नी है, खुदार टाप की भूली-बाली लड़की है. पत्नी की शादी के बाद जगा होती उसकी पती के खर में. अब पती बेगार है, उसको कैसे बताओ मैं, यार. अच्छा मतलब भाबी को भी साथ लेकिया है. आहां वो नीचे गाड़ी में बैठी है, उपर तो आ नीचे बैठी होई है. अरे बाबी, बाबी, मैं सीरी सिर्फ तरके नीचे आ रहा हूँ. I swear this world is full of emotional fools, man. अच्छा मेरी बाबी आईया है, बाबी जी, welcome, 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 आईया है. चोटे जदी समार उठा. टन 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 टन. मौन, अब तु यह नहीं कहना, कि तु घर चोड़के प्लेटफॉर्म पर रहेगा, okay? तु मेरी चिंता मत कर, हमारा अशियाना तो भार बरामदे में है. आज से इस घर में सिर्फ तेरी घरस्ती शुरू होगी, बाबी जी, best of luck. नमस्ते. नीचे जाकर सब्जी तो लेकर आ, जा. बास्टर आद्वी है तु अब तो बास्टर भी है, अब तो बास्टर भी है. बहुत अच्छे हैं मोन भाईया. बहुत टॉप लेवल गाद्वी है. जानू, बाइस साल पर आए घर में रहने के बाद, आज अपने घर आकर बहुत अच्छा लग रह आ हुए. समज बिन हो इतनी जल्दी इतन सब कुछ वकुछ कैसे हो गया. समज में तो मेरे भी है आँ नी जल्दी इतनी जल्ली इतना सब कुछ कैसे हो गया. बाबीजी, बाबीजी और दिस्टब्र इंटिबेट रेलेशंटिप लेकि दिनर में बैंगर चलेंगे, ना? चलेंगे, चलेंगे, चलेंगे Now you can come closer. I'm going out. I'm gone out. Mr. Rajat, ये पूरा कोट खाली का खाली क्यों पड़ा हुआ है? क्योंकि राज, कोई भी लाइर कालरा के भाई का मुर्डर केस लड़ना नहीं चाहता. कबाल है? क्रिमिनल लाइर मुर्डर केस लड़ना नहीं चाहता? वो क्यों? भाई बामुली आदमी थोड़ी है वो. इस शहर के सबसे बड़े अंडरोल डॉन का भाई है. दिन दहाडे रास्ते पर एक आदमी को उसने चला कर मार दिया. तो डॉन का भाई है तो उसके खिलाब गवाई कौन देगा है? है एक आदरश्वादी सोशल वकर पांगे. जब फाइनल हेरेंग का टाइम होगा तो उसको अस्पिताल पुचा दिया जाएगा? नहीं राज, उसे पुलीस प्रोटेक्शन है. और फिर सब लॉइस यह जानते हैं कि पांगे अपनी जबान कभी नहीं बतलेगा. और अगर उसकी गवाई पर कालरा के भाई का वकील ये केस हार गया, तो कालरा उस वकील को गोली मारतेगा. और अगर जीत गया तो? दूंगरी में ठच जाने का. ये भाई कोन एक काहें जाने रहा है? जी वो कालरा साब सब्सक्राइए. काम क्या है? वो उनके भाई के केस के सिलसल में बात करनी है उनसे. वकील लग रहा भाई हाँ. तीगे तीगे. इस फाइल के अलावा और भी कोई फाइल है क्या? नहीं इसका, इसका कॉपी तेहिए. कालरा भाई! वकील साब मिलना है ले आपसे. हलो सर. कौन है तू? वो आपके भाई के मुर्डर केस के सिलसले में बात करनी थी आपसे. ओ, बात कर इसे. पहले कोई मर्डर केस लड़े हो? यह ने मर्डर केस थो नहीं लड़ा लेकिन काफी बड़े-बड़े केस अंडल किया जैसे रॉबरी केस, हाफ मर्डर केस. मर्डर केस भी निकालनों वाई हो. क्या कालरा किसी को भी तर बेज़ देता है? यह जावाई यहां से, बहुत काम है. कालरा साब, बात तो सुनिये मेरी. मेरा दिमाग वैसे ही आफ आउट है. मैं तेरे अंदर दो गोली डालेगा, पॉलीस मेरे को पकड़ेगा, यह लोग मेरे लिए फ़केल डूड़ेगा भी जा. जा. एक मिनिट, एक मिनिट, यह पकड़ी, हाँ कोट छोड़ी. कालरा साब, आपके भाई का केस लगने का मुझे एक मौका दीजे. उसके तक्दीर के सितारे अपना जाएंगे मैं कहरा हूँ. एक मिनिट, कालरा साब, इसे यह मौका दे दीजे. कालरा साब? आप दे उदूतो, आप फरिष्टो, यह एंजल, और लेट मिटल यह ग्रेट सार. मैंने पहले भी तुझे इसाब करने से मना किया था ना? किया था ना? तो फिर क्यों कर रहा? आप जा जाकर केस के तैयारी कर रहो, वरना यह केस मैं वापिस ले लूँगा. कालरा साब, आइसे केस की डिटेल्स, जी तारा जी, प्लीज, कम, कम, कम. खुराना आमा, तुम्हें पता है ना कि तुमने क्या किया है? मैंने खुद अपनी आखों से से देजपल जैसे होश्यार और अकलमन वकील को बेवखूफ बनाते देखा है. अब यह केस तुम्हारे भाई के लिए नहीं, अपनी जान बचाने के लिए लड़ेगा. हाँ, जानू. जान, कितनी देर लगा दी, पता है हम कितने परिशान है? क्यों? राज, तुने कालरा का केस लिया है? हाँ, लिया है तो. और तेर को पता भी है कितना खतरना का आत्मी है वो? जिन्देगी में आगे बढ़ने के लिए कभी-कभी जिन्देगी को भी दाओ पे लगाना पड़ता है, समझा? अपनी जान को दाओ पे लगाने से पहले तुमने यह भी नहीं सोचा, कि मेरा क्या होगा और हमारे होने वाले बच्चे का क्या होगा? जानू, यह सब मैं उसी के लिए तो कर रहा हूँ. तुम्हें एक मिनिट के लिए सोचो तो सही कि मुझ से शादी करके तुमको क्या हासिल हुआ? यह सड़ा व अच्छप्रा यह उजड़ी बस्ती जिससे माशेना कहते हैं आनन महल? नाई, मैं नहीं चाहता हूँ कि मेरी होने वाली अउलाद इस जगह पर अपनी आके खोले. और तुम देखना, यह केस तो मैं चुटकी बजा कर जिजजा हुआ. अच्छा, चुटकी बजाने जितना असान काम है, तो फिर ऐसा कर, यह केस तो मुझे दे दे, जो कुछ भी होगा न मुझे होगा. मिश्टर मोहन, जिंदेगी में बड़ा आदमी बनने का सपना मैंने देखा है. उससे साकार करने के लिए जो कीमत चुकानी पड़ेगी, वो भी मैं ही चुका हूँगा. इयोर आउनर, चब्विस तारीक की शाम को, पांस साड़े पांच का वक्त रहा होगा, कि मैं दिन भर की जन सेवा से थका मांदा, लल्लू भाई पार की बेंच पर आराम कर रहा था, कि अचानक मुझे बचाओ, बचाओ के चीखने की आवाजें आई, मैंने मुड़कर देखा, तो लल्लू भाई पार्क के पीछे वाली सड़क पर एक आदमी बेतहाशा भागा जा रहा था, और उसके पीछे ये साहब, बिलकुल यही साहब, हाथ में टीन का डिबबा लिये हुए, उसी तेजी से उसका पीछा कर रहे थे, सामने भागने वाले आदनी को ठोकर लगी और वो गिर गया, इन्होंने उसे दबोच कर, उस पर उस दब्बे से मटी का तेल चड़कर, जला दिया साहब, बुरी तरह जला दिया, इफेंस को कुछ कहना है? यस मिलोड, मैं मिस्टर पांगे को क्रॉस एक्जिमिन करने की इजादत चाहूँगा. पर्मीशन ग्रांटेड. तैंक्यू सार. ओ, सॉरी. हाँ, तो मिस्टर पांगे, आपने ललू भाई पार्क से इने त्रिलोक नाथ जोलर्स को जिन्दा जलाते वे देखा. जी हाँ, मैंने अपनी आँखों से देखा है. जब यह आजसा हूँ, हम आपर काफी लोग होंगे? बहुत सारे लोग थे साब, काफी लोग थे. तो उन में से कोई गवाई देने के लिए क्यों नहीं आ है? क्या बताओं साब, सब डरते हैं इनसे, डरते हैं. अच्छा, आपको डर नहीं लगता? नहीं साब, मैं नहीं डरता. तो आप जैसे बता रहे हैं कि आप निर्भाय और निरडर आदमी हैं, ऐसे आदमी के सामने किसी को जिन्दा जला दिया गया, आपने उसको बजाने की कोशिश क्यों नहीं की? कोशिश की थी, वकील साब, लेकिन जहां मैं खड़ा था, वहां से पार का गेट कुछ फासले पे था, पहुंचते पहुंचते वक्त लग गया, तब तक वो चल चुका था. तो आपको गेट तक जाने की कोशिश करने की क्या ज़रो थी? आप दिवार भान कर जा सकते थे और उसको बचा सकते थे. मैं जूट नी बोलना हूँ, वकील साब, मैं दिवार कूधी नहीं सकता. आप दिवार कूध नहीं सकें, मिश्टर पांगे, या आपने एक लंबी छलांग लगाने की कोशिश की है? काल्दा के कर्दों के पर पैर रखकर, आपने अपना पॉलिटिकल उलू सिदा करने की कोशिश की है? अब्जिक्शन मिलोड, लेट में कप्लेट सर, इसलिए आपने इस कैस्ति थूरू, मैक्सिमम माइलेज हासिल करने की कोशिश की? ये क्या अकबारों के अंदर फ्रंट पेज़ पर आपके इंटर्विउज आते हैं? क्या आप मिश्टर काला को खतम कर देंगे? प्रेस और मीडिया में चिक चिक कर आपने इनके खिलाफ एक अजीब समाहूल रचा दिया है अदालत के फैसल से पहले आपने इस आद म्याता आद्मी को जन्दा की नजरों में मुझरीम कर दिया और खुद गभा होने के बावजुद जज़ बनकर इनके खिलाफ फैसला सुla दिया और अदालत को इस तरह से मिजगाइट करने से पहले आपने इस सोचा किसे नहीं कि आपका एक मामली से जूट एक जवाल अद्मी के जान ले सकता है आडर आडर Your Honor कितने शर्म की बात है कितने दुख की बात है कि एक आडमी को दिन दहारे बीच सड़क पर जिनदा जला दिया जयता है क्यों? क्योंकी उसने गुंडों के सामने जुखने से मना कर दिया इंकार कर दिया अपने ख..न पसिने की कमाय से हिस्सा देने के लिए मना कर दिया और इतना सिरियस क्राइम करने के बाद भी या आदमी ये शक्स कानून से रहम की भीक मांगता है नो यार उनर ऐसे आदमी पे रहम करने का मतलब है फिर किसी मासूम की जिन्दकी को खत्रे में डालना I think ऐसे क्रिमिनल्स के लिए कानून में सिर्फ एक ही सजा है फासी मिस्टर मलोतरा अब भी आपको कुछ क्याना है No, Your Lordship I think मुझे दस मिनट का प्रेक चीए सर फ्लीज किस अनारी को केस सोब दिया कुरान अगर मेरे भाई को कुछ हो गया तो तुझे और तेरे इस फकील को दोनों को पोली मार दूगा अरे कुछ नहीं होगा आपके भाई को अभी केस का फैसला हुआ नहीं है रड़का इतना जल्दी हार मानने वाला नहीं है Your Honor मैं एक केस हार गैस इनकी छूट के सामने मेरा सच हार गया मेरा करियर मेरा करियर शुरू होने से पहले ही खत्म हो गया अब इस बिचारे को फासी होने से कोई नहीं बचा सकता और अगर इसको फासी हो गई तो इसका भाई पागल हो जाएगा यह फागल हो गया तो मुझे गोली मार देगा pops मैं के लिए यह रिंगा यॉनर मैं के लादी इंवरूंगा सर मैं अपने साथ ज़नेश साथक्जव को भी लिये जाऊंगा मादालो में इंसको आंसा पादालो मादा लोगा यहâ मनें इसको आंसा मैं ज नहीं इसे है, मैं ज़ाल समा जाल हुअ, मैं तो जवाने है, मैं सबस्ता है मिश्टर राइब में ओतना यह क्या तमाशा है आम सॉरी सर कि आम सॉरी और अगर मिश्टर पांगे के जूट को साबित करने के लिए मेरे पास दूसरा कोई रास्ता नहीं था कल्यों हो या सत्यूग सच्चाई को हमेशा अगनी परिश्य से घुजरना ही पड़ता है जो आदमी दूसरे की जान बचाने के लिए तीन फीट की दिवार कुद करनी गया वो अपनी जान बचाने के लिए छे फीट का कट गरा और आठ फीट की दिवार कुद कर उस्तर चला गया इससे इसाबित होता है योर अनर के मिश्टर पांगे कितने बड़े जूटे हैं इन्होंने दो जूट और कहें इस अधालत के अंदर पहला जूट कि वहाँ पर भहुत सारे गवाह महजूद थे अगर वह थे तो वह का है गलत वहाँ पर सिर्फ तीन लोग मौजूद मिश्टर पांगे जलने वाले मिश्टर त्रिलोग नाच जी और मेरे क्लाइन मिश्टर विनोद और दूसरा जूट इनों ने ये कहा कि ये आग बजाने के लिए गये थे और मेरे क्लाइन मिश्टर विनोद इन्होंने आग लगाई जबके हकिकत ये है कि आग इनोंने लग जो आग बजाने की कोशिश करते हैं, आग जलाने वालों के हाथ कभी नहीं जलते सरा और वाग पत्तीयों में सिर्फ एक अदमी का हाथ मी जला एंड़ जोन लिमिस्टर पांगे एंड़ आप साल यूराणा अरे कौन कहता है मुख काला है जूटका जूटकाए पांगे जूटकाए पांगे मिस्टर राज, मिस्टर राज से एक सवाल पूछना है, आज की जीत में आपने सच के लिए दिल लगा थे और जूट को जिताने के लिए तेमाग का इस्तमाल किया, हम, अरे, एक प्रेटेग मेंट, नो कॉमेंट्स प्लीज, थैंक यू, वो तो हो गई, क्योंकि सब जानते के किस ने किया, और आग किस ने लगा, खमाल है राज, चंद रुपों के लिए आपने इंसाफ की निलामी करती, एक बे गुना को सजा दिलवा दी, और इस दरिंदे को आपने छुडवा लिया, यह, परे भाई को दरिंदा कहता है तो, यह भाई कटा, तुझे, सच खुजने हाज तो इसने तेरे भाई को बचा लिया, लेकिन, लेकिन याद राख, ऊपर वाले के याद देर है, अंदेर नहीं, इसी कौट में तेरा इंसाफ होगा, और इसी कैमरे के साथ, मैं तेरी कर्टूतों का परदा फाश करूगा, यह, बहुत बोल रहा है, तुपटा लोगा, मैं सबको चुना लगाता हूँ, इन्होंने मुझे चुना लगा दिया, मेरी फीज नहीं दिया, तुम्हारी फीज, मैं दूगी, ओ हाई, मुझे फीज लेने में कोई प्रॉब्म, यह, काफी पपलिक है, वैसे अकेले में कैसे रहेगा, चली, तो तुम यहां रहते हो, हाँ, आज तक का पता तो यही है, लेकिन अगर तुम चाहो तो कल यह कप परेट, पाले ही लिए जूस कीम भी हो सकता है, आज से तुम हमारी कंपनी में आ गये हो, तुम जिस चीज पर उंगली रखोगे, वह तुम्हारी हो जाएगी, आज शूर? हाँ, नौच्ची. हाँ, नौच्ची. होगे रहे हो आजा पास तरसाना सोड़िये वरना मुश्किल हो गई रहे है उड़े गई मेरे निन राइख देखते ही देखते तु दिल लगी थामने देख तेरा बलमा खड़ा है तेरे सामने मुझे का अपरती तु चुस कैसे आएगा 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 हाँ, जब पास तरी सोरा साजिल, वरना, मश्किल हाव गईर, हाव, उड़ गई तेरी नींदेर, हाँ, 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 भड़ा चित जोर है तो इतना सताएगा आने गिम्रा हार तू दिवानी हो गई यार तू मेरी हो गई जै हो गई जै हो गई जै हो गई जै हो आजा पास तेरी सोरा सोज रहा बरना मश्किल हो गई रहा हम उड़ गई तेरी नींद नातों की गर मैं की करा मैं खोगाई दे, खोगाई दे, खोगाई दे ओ, आजा पास दरसाना सोने ये, वरना मुश्किल होगाई दे किया का, आई विटनेस नहीं मिल रहा है, आई विटनेस नहीं मिल रहा है, तो ढूंडो, इस शहर में बहुत सारे लोग है, जो पैसों के लिए आई विटनेस बन जाते हैं, मैं कुछ सुनना नहीं जाता है, मैं हर रहल में एक केस जितना जाता हूँ, बस, and that's it, okay, bye, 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 bye आई विभी, औरे तेरे नसीब से तुरोशन है मिरा ये घर, बस तू हर थूटते वे तारे से अपने पापा के लिए प्रेयर किया करें, फिर देख तेरे पापा कितना बड़ा लॉयर बन जाएगा, बस, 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 अब पापा को काम पर जाने दो, बड़ा लॉयर पनाने एक मिट, हाज इंटू बाल टिक करना, आपस लास लगाँ, ओके, लीजे, आप आएने में क्यों नहीं देख लेते हैं, इसलिए कि तुमारी आखे मेरा आएना है मेरी जानू, अच्छा सुनिए, आज सरा काम से जल्दी आ जाएगा, क्यों, क्यों जल्दी आएगा, क्या है क्या है, क्या है, आप बताएए, मुझे नहीं बता, हाँ, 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 करवाचोत रखने के बाउचो, तुम इतने खुबसरत किसी लग रही हो, तुम्हारा चरह नहीं उतरता वरत करके, आज करवाचोत नहीं है डाड़ी, आज पेरेंट्स देया स्कूल में, आरे आ आजे डागे, आज़ने करते है, आजसे आटा, हाँ, बता गारे आऑे है, आए ड्योसरा समक्रावन अननन दो चॉकलीट की शर्ट लगाए थी ना नहीं आये ना तरे डाडी आज आएंगे मम्मी डाडी को लास्ट बॉल पर छक्का मानने की आदिते मेरे आइटम शुरू होने से पहले आजएंगे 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 यूनस ये फाइल क्लिर करते दा अमा कमाल यार तुम ये काजूबा आइटम हो यार चॉपीस घंटे फ्रेश लगते रहते हो सिल्वेस्ट श्टॉलान की तरह मुझको समाज में यादा कि तुम अपने आपको मेंटेन कैसे रखते हो हाव डियू टूइट निम्बू सी तासगे यसमीन से खुचबू तुम इंसान हो या हाँ हाँ मर गया मेरी बीबी का फोन आज तो परेंट्स देके लिए मुरी चल्टू के स्कूल आ था हाँ हलो दे मोबाईल कस्टमर्य व्डाइल इस करन्ट्ली आविलेबल बीज त्रय कॉलिंग लेटर है स्कूल में इंपजार कर रहा है दर जल्दी आएंगे प्लीज कि यूनस्टुम्हों काम समालो तुम्हों सब मिलके काम समालो मैं भाग रहा हूं जल्दी आगे साब कियो भी दख शुरू नियुक्त खतम होगे दो घंटे हो गए और अगले साल के फंक्शन के लिए एक साल जल्दी आगे नाम किया आपका बाबुराव साथ कितना कम बोलते हैं अच्छा देखे जिन्दी की में बहुत तरक्की करेंगा अच्छा बंजागा साथ होटल ताज के गेट के बार खड़े रहेंगा थैंक्यू साब अल दिए सलाम साब जी खुश भी हो रहा है बेकू तीसा आंटी देखो डाड़ी आज भी प्रोमिस करके नहीं आए मेरे सारे दोस्तों के पेरेंट्स आए थे चिंटू बाबा पापा को कोई काम पढ़ गया होएंगा आंटी पहले बापा कितना मजा कराते थे डिनर पर ले जाते थे पिकनिक पर ले जाते थे स्कूल छोड़ने आते और लेने आ मेरी बात करने से पहले ही मेरी बात को बहाना बोल रही हो अरे तुमको तो मेरी शकल देखकर मेरी हालत का अंदाजा लग जाना चाहिए मासूम की किसमत अची थी जो मरते मरते बज गया इसका पापा क्या हुआ पापा अर मैं जल्दी जल्दी निकला ना तेरे स्कूल आने तो क्या करो में अज तो कितना शक करती है सोन आज कल मम्मी अज ग्रॉस एक्जामिन मत करो जाकर अंदर से श्प्रेय रेकर और पपा के पेर पर लगा अच्छा अब यह श्प्रेय का नाम भी बताते मम्मी को वरना क्यडे मारने का श्प्रेय देगी कम ऑन पाबा, कम आन ये, ठेक ये, आयो, ये, ये, टीक, तुम्हारे तो घुटने में चोट लगी थी ना, तो चोट लगी है न, बच्चा कहलने के लिए ये, तो खेलूगा नी क्या बहुत चूट बोलते हो, सोना, बेबी, जानू, आ लाव यू, कितना नैशाग करती है, सोना बेवी बेखने के लिए निदेने कि लिए आऊ हुँन बूल गयाstadt त्यरीवर्थ है अमरगया यर याज यार पेड्ञेक के keywords बारे में भूल या मारे जनुर सिरी के बार मैं भूल जाओगा तो निस भी तो घर से भार निकाल देगी वो तो इक काम कर थो फुल मुझे देओ चुंसे jana hy जा नू बेपी मैं अविल harbor तुम क्या सोज़े थी कि मैं आज अपनी शादी के सालगेरा भूल जाऊँ हूँ हापी अनुवरस्टरी मेरी जान मुझे नहीं लगता मैं तुम्हें कभी समझ पाऊंगे आज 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 मेरा पेता है लाव यू अदे मेरी जान तु तु जानती नहीं है कि तु मेरी जान है तु मेरा जहान है तु ही मेरी घरती है और तु ही मेरा आस्मान है अरे अपनी इधर आयला है वाकिल सापके घर पे आज उनका वेल्डिंग एनिवस्टरी है यार अंग्रेयस लोग नभी कमाल का वड निकाला imprison कर को वेल्डिंग लोकांप्षी को घ्राद को फीरड वेल्डिंगessä की टाका मानने को को वेल्डिंग बोलते और इंसान के जोड़े को भी वेल्डिंग हुआ हए मेरे शेर खिलोना पसंद किया भितों मर्दों वाला पन अकली के हो अपने जैसे भाईखें हो ते वह असली गण से खेलना यार ये असली गण है बिलकुल चलाके देख अड़ोस पड़ोस के चार घर के दूद के बर्तन नहीं गिर गय ना तो अपना नाम काला भाई आप बे पंक्चर हो जाओगा, उदर, उदर. क्या हुआ? बेटा, क्या हुआ? भावी मा कसम कममाल का निशान आपके छोक्रे का, ये बढ़ा हो के बहुत है. सोना! क्या कर रहे हो तुम? वकिल साब, वकिल साब. काला भाई है वो? भावी है, भावी है! कोई बात ने मारा अपने कुना आपन देवर समझ के मार खा लिया है यार और को रोता ना तो इसमें पाच गुली बाची है काला बाई I'm very sorry very very sorry चलता है बाभी काला चलता है हैप्पी वेल्डिंग एनिवर्सरी थैंक्यू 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 सुना माल में कौन है वो मुंबभी के माफिया का राइट है आदमी है वो और हो भी कौन सकते क्या हो गया है आपको पहले मोहन भाई साब जैसे अच्छे और इमानदार लोग आपके दोस्त हुआ करते थे और अब यह यह गुंडा माफिया आपके सर्कल हो गए घर तक आने लगे सोना वो मेरा क्लाइंट है अफिसर घर में नी आगा तो खा जाएगा वो कि अवे अधिक अब मेरे बेटे पर इन लगा है आज बंदूग चलाना सिखार कलबं बनाना सिखाएंगे में अventara में उस फॉप में रह सकते हैं चल बेटा है सोना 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 इसमानल सोना चलो समानबनदो समान बनदौ आ कि तुम्हें खुशी हो रहे हैं। खुश कैसे मैं बीवी चले जाएगी तो बीवी बच्चे के साथ घृस्ती होती है मेरे सामन बंदो ताक कि मैं भी तुम लग के सार रहूँगा पड़ा रहूँगा किसी कोने में पुछे समझ में नहीं आता तुम्हारे साथ कैसे रहू? लेकिन मैं पताता हू ना तुम मेरे साथ प्यार से रहू देख मैं हाथ नी जोड़ूगा मैं आज जोओगा तुम नीचे के लिए चिंटू तुपा बखेर ने हाई मेरा बच्चा आयायायाय मेरा तो कभी लाड़ने करती तुम हाई मेरा पेट अच्छा सुन बेटा तुझे पक्का पता है डाड़ी यही आने वाले थे हाँ मम्मी उन्हें ने यही कहा था कि वो अपने क्लाइन के साथ सेंटार होटेल में दिनर के लिए आने वाले थे जूस्पी पथा नही कहां भस गए होंगे हागज़त से मजबूर – हाथ मैं तुम से बहुत नराजू क्यू क्यों – तुम मुझे शादी से पहले कِम यही रहली क्यों वर्ना तुम मुझे से शादी करते ए अच्छा हुवा, तुमने मुझे से शादी नहीं की क्यों वर्णा में अपनी वेडिंग आनिवर्स्री पर तुम्हारी बीवी की तरह इंतजार कर रही होती मजाग करने की आदत नहीं जाएगी तुम्हारी पीना आएगा अक्सर मैं खाने के लिए यहीं पराता हूँ यह हूँ वाट फूद यू गैठ यह बीवल्टिफुल प्लेस वा बीवल्टिफुल पीपल वाम्मी डाडी आगए कि चल्ड अरे मैडम तो चली गई इस केक का बिल कौन भरेगा बिल मेरे नाम का फटा है भाईया तो माई भरूगा कांती ही वह तारकम चांग कोई चिअ चल्डड है तो क्लाइन की बीवी का इस तरह सबके सामने हाथ पकड़ किया कर रहा थे आप तो तुमने तो मेरा सिर्फ हाथ उसके आमे narrower कmember उसे पहले मेरा हाथ पकड़ कर मैंने उसके अपने गाड़ी में ढखेल दिया पीटा अंदर जाएगा वो अब जब उसने सब को सुनी लिया तो पूरी सच्चाई गौर से सुनेगा हमारा चिंटू सच्चाई जिसका तुम्हें पता नहीं तारा और चड़ा साब एक दुसरे को बहुत प्यार करत सब्सक्राइब करने के लिए होटल में अब मुझे क्या मालूम था के पराई आपको बुझाते मेरे खुद के हाँ जल जाएंगे और अपने बेटे के सामने उसकी मा के अदालत में हम मुझरिम करार कर दी जाएंगे ये तो वही बात हुई कि मैं किसी का केस सॉल करने के लिए और मेरी जिन्दीकी का केस खराब हो गया आमें दिस स्रिदू क्लस हो ना आम सॉरी मुझे आप पर शक नहीं करना चाहिए था कोई बात नहीं इसे पता लगता है कि तो मुझसे कितना प्यार करती हो ये और सो पधेसी बात नहीं क्ला ये लेख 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 आपार आम सुनो मिया सुनो मिया तुम हो दिवाने सुनो मिया सुनो मिया तुम हो दिवाने तुम हम पे मरते हो दिल कैसे माने सची सची कह दो नो डोलो सजनरे जूट मत बोलो सजन रे जूट मत बोलो सुनो मिया सुनो मिया तुम हो दिवाने तुम हम पे मर्द हो दिल कैसे माने सचे सचे कह दो न डोलो सजन रे जूट मत बोलो सजन रे जूट मत बोलो प्यार तुझे करता हूँ देख मेरी आखों में तेरे बिना नींद नहीं आती है रातों में प्यार तुझे करता हूँ देख मेरी आखों में तेरे बिना नींद नहीं आती है रातों में मिठी मिठी प्यारी प्यारी तेरी इन बातों में आ गई मैं आए प्या लेले मुझे पाहो में कोई दिल दिया तुमको यह लो जूट मत बोलो सजनरे जूट मत बोलो सजन रे जूट मत बोलो देखी है घजब की चमक तेरे गालों में सीने से लगा ले मुझे अपना बना ले तेरे संग रह रहा है दिल में बसा ले ओय दिल दिया तुमको ये लो देखो ना छूट मत बोलो सजन रे जूट मत बोलो हो सुनों मिया सुनों मिया तुम हो दिवाले सची सची कह दो न रोलो सजन रे जूट मत बोलो कियो बे बहुत लीडरी इचा गई है तेरे ओपर घर खाली नहीं करता है अभी तेरे चक्कर में जो दूसरे टेनन्ट घर खाली कर रहे थे मना करते हैं साब बता रहे थे साथ साल जे वड़ा दंकिया तुने ये को रट वो को रट अभी केस मेरे को रट में और फैसला सुन ल इसका अगेस पर दस्तागत कर भाई साब अब ये केस हाई कोट में है जो कोट फैसला करेगा वो हम मन्सूर कर लेंगे मतलब मेरा बात नहीं मारेगा तू देखे ये मामला इनके और मेरे बीच है आप बीच में पड़े तो अच्छे तेर को मालूम है तू किससे बात कर रह है अब ए तू को मरने से डरनी लगता किया साले ले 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 नहीं तो यह लाग भी नहीं मिलेगा समझा हमें हमें घर के बदलि घर चाहिए नहीं तो जो कोट फैसला करेगा वो हमाने जाने देएसे कोट में मिलेंगे हो जा वाले गज़ को जो, ढपासी अ। अपासी शपिए टामझा टुटी फिट कि भीजेंगी, देता है man हुआ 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 बहुर만 प्रूर्ट यह जो झाल को बाखिए गजिए उसको! इसने तुसाप शूट कर लिया! कुछ नियोगा कुछ नियोगा! अरे चल जो हैं कुछ नियोगा! अबसे थेस्लिक कर दो है जाल अबसे जाल भुबसे खक एबसे हुए झाल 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 हरु सोड़ीन यह साइफ जाल पर को प्रफमुस्यजजज से यह कॉन इसका नाम रजद है राजद हाल राइट रहे टेट अरे घ्रेट क्या होँ आम सारी अगे अगे तेक उदूल आपल जोज बात कर नहीं इंद है को बलाए बाद में बाद में कुछ नी कुछ नी बाद में वहा क्या ने कुछ नी हुआ मैं ठीक हूँ सब ठीक है राज मैं ठीक हूँ अरे सुर। कर भाएफ और बाला को कर दो तरा तरा अब दॉटिफट यह वोमन इस वाल्ड जिफ्ट यह अचानद बस्मूड आगया मूड आगया कि बीवी के लिए कुछ लेने गय थे और तुम मेरे लिए भी कुछ लियाए ओ कमान डालें किस बोर का नाम ले लिया यूनो था डार्लिंग चांद ड्राइंग में पड़े वेस टीवी की तरह होती है उनको जब आउन करो पुराना प्रोग्राम चल रहा है और मैं तुम आहां तुम तो इंटरनेट हो जब आउन करता हूं एक नई साइड दिखाए देती है गड़ जल्ली बेंगे है हाँ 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 राज यह कैसेट किसकी है कैसेट कौन सी कैसेट भाई इसके अंदर कुछ भी नहीं है दीन बार आगे पिछे करके देख लिया कैसेट एक दम खा लिया है मतलब कुछ रिकॉर्डिश नहीं हुआ और वह साला चनलिज ने फुकट में अपना जान दे डाला भाई साब कवीता मात्रे का घर का है वह वहां से तीसरा रूम शक्री चल चलो कवीता खब्राओ मत्राओ मैं हूँ न तुम्हारे साथ तुम्हें तुम्हारे घर से कोई नहीं निकाल सकता राज लड़ेगा तुम्हारा केस मैं तुम्हारे पती के कातिल को सजा जरूर दिलवाऊंगी तुम्हें इंसाफ जरूर मिलेगा हाई बेबे हाई जान बैठो ना मुझे तुमसे कुछ बात करनी है क्या वादे बड़ी सेरियस लग रही हो आज है तुम्हें मेरे लिए केस लड़ना है एक केस ये जिदने केस लड़नाह TV लड़नाह मैं नहीं नहीं पहले वादा करो कि ये केस ना सिर्इफ लड़ोगे जीतोगे भी कविता के हस्बें का केस उसकी मॉडर का केस ये कविता के हस्बेंड के मर्डर का जो केस है उसका जिमा तो कालरा के छोटे भाई पर है ना हाँ और पिछली बार अगर तुमने उसे नहीं छुड़ाया होता तो शायद आज कविता के निर्दोश पती जिन्दा होते है मैंने कविता को इंसाफ दिलाने का वादा किया है तुम मेरी कसम खाकर कहो के मेरा ये वादा तुम पूरा करोगे करोगे ना यहाँ से ही घरे बाते अच पूरी मंडलीывать क्यारे च्पार्ध क कर रहा है तो अकॉल खष अज़ एक कर रेख कर रहे हो गए के खिलाब के ली बंठ है लेगा ट्सक्राइव नेत्ना सब्टल कर रहे है तो कामितन को इनसाफ दलाएगा तेरा इनसाफ हम कर देंगे दो गोली डाल देंगे तेरा केस कौन लड़ेगा फिर यार आप बंदूक और तलवारी इस्तमाल करना जानते हो कि कभी कभी दिमाग भी इस्तमाल करोगे यह केस मैं नहीं लड़ता तो कोई और लड़ लेता और जीत भी जाता शाहिद च्योंकि पबली की सिंपती द जितने की फीज लिए आपसे पहली बार केस हारने के पैसे लुगा देखा भाई मैंने का था जरूर कोई कभाल का पपलू लाया होगा यह चोकरा अरे हम लोग सोच भी नहीं सकते इतनी लंबी प्लानिंग करके बैठा यह फैंटास्टिक हां मान गया कुराना यह इसको अं अच्छा लॉयर अपॉइंट करूँ तेज पाला निशोशेर्स में से मिश्टर आदर्श अच्छा तो यह लो उफ यादा है बावा मेरेको बहुत बड़ा लूचा लग रहे लाया क्या वरे अरे राज और रादर्श के बीच में 36 काकड़ा है यार राज और रादर्श आपस में एक जुस्तरे को नीचे दिखाने कर लिए एक सिक टिपस लडारे लिए राज नही क्या रहा हूं मैं क्या करते हो आपको कितनी बार का आए कि घर फोल मत किया करिए यह पोल बचन बंद कर बे मैंने सुना तेरे और रादर्श का 36 कागड़ा है मेरे साथ गेम कर रहा है क्योंकि केस लेने के लिए मेरे वाइफ ने मुझे मजबूर किया और वो अच्छी तरस जानती है कि मेरे और रादर्श की बीच में टेंशन जन रही तो वो कभी सपने में भी निसोच सकती के के इस में जानबूच के हार जाओगा समझ गया अब मेरा गेम जरा बड़े होगा है हम बच्चे आपके जरा हमारा ख्यान अखा करिये फ्लीज है आगे दिमाग है अब जानू यह कब कॉफी मिलेगी बहुत थक गया हूं मेरा बस चले तो उस कॉफी में जहर मिला के पिला दू तुम्हें पर क्या करो पत्नी हुना तुम्हेर क्यों ऐसा क्या कर दिया मैं जूट मकारी और कुछ आता है तुम्हें एक मजलूम औरत तुमसे इंसाफ की उम्मीद लगाए बैठी और तुमने उसका केस लड़ने से पहले ही उससे हरा दिया तुम होना मुफ्त मैं आज कि बहुत शुक करने लगी हो तुम्हारी सारी जिंदगी एक बहुत बड़ा जूट बंकर रहे गई है यह 500 रुपे का नोट याद है तुम्हें यह इसी कविता का केस जीतने पर तुम्हें मिला था अपने हाथों से तुमने इस पर सत्यमेव जयते लिखा था तुम ही कहते थे ना सच्चाई के लिए हर चीज छोड़ी जा सकती है लेकिन किसी चीज के लिए सच्चाई को नहीं खोड़ा जाता और आज पैको के लिए तुम सिवाय जूट के और कुछ नहीं बोलते हैं ऑज उलता हूं तो तुमके समझती हो तुमारी ड़ड्डी जूटी मिलते हे कि हॉर माफ कीज़ेगा आपके जीजा जी आपके ड़ड़ी से बिचूटे हो हो और क्यों ने जूट ब आदमी काम क्यों करता है और पैसा किस के लिए कमाता हो गुद के लिए के बच्चों के लिए बीवी के लिए नहीं ये पैसा तुम अपने लिए कमाते हो अगर मेरी जिंदगी में पैसे की इतनी एहमियत होती तो मैं तुमसे कभी शादी नहीं करते मैंने तुमसे शादी की त की सच्चाई देखकर और जब ये सब चीजे तुमें नहीं रही तो मेरा भी यहां रहने का कोई मतलब नहीं बर्ता मैं अपने बेठे को लेकर यहां से चाह रहे हैं सोना अगर तुम गई ना और हाँ आज कोई बहाना नहीं बनाना क्यूंकि मैं नहीं रुखूँगी और एक और बात तुम्हें एक और केस लड़ना है हमारे डिवास का सोना बेबे चानू कि इतना बड़ा डिसीजन माना की रासे गलतिया हुई यह भावी लेकिन वो दिल का बुरा नहीं है आप चलो मेरे साथ मैं समझाता हूं उस गदे को नहीं मोहन भाया मुझे किसी किसम का कॉंप्रमाइज नहीं चाहिए मैं आपके पास अपना भाई समझ कर आई हूं अगर आप भी उनकी तरवतारी करेंगे तो मुझे यहां से भी चले जाना होगा कैसी बाते कर रही हो भावी यह घर तो तुम्हारा है लेकिन चिंटू के बारे में सोचो उसके फ्यूचर के बारे में सोचो भाईया राज के साथ रहकर ना तो मैं खुश रह सकती हूं और नहीं चिंटू का कोई फ्यूचर है इसलिए मैंने उन्हें तलाग देने का फैसला कर लिया है अंके यह तलाग क्या होता है पिटे भगवान ना स्वर्ख से जोड़े बनाकर धर्ती पे भेजता है और इंसान उसे तोड़कर जो पाप करता है ना उसे तलाग कहते अंके अगर मेरी ममी बपा अलग हो जाएंगे तो मैं किसके पास रहूंगा बिठे यह तो कोट फैसला क करेगा कि आप पापा के साथ रहोगे या ममी के साथ कोट मुझसे नहीं पूछेगी कि मुझे किसके साथ रहना है पूछेगा ना तब तो मैं बोल दूगा मुझे ममी बपा दोना के साथ रहना है तब तो तलाग नहीं होगा ना ऐसा नहीं होता पिटे और तुम्हारी ममी तुनी चाहती कि पापा के साथ रहे क्यों तुम्हारे पापा के जूट से तंग आ चुकी है वो अंकिल अगर मेरे पापा जूट बोलना छोड़ दे तो ममी पापा को छोड़ के नहीं जाएगी ना शायद बेटे पापा के जूट से बहुत परेशान है आप चाहो तो क्या नहीं हो सकता ऐसा चमतकार करो कि मेरे पापा कभी भी जूट नहीं बोले अगर चाहे भी तो उनके मुझसे कभी भी जूट नहीं निकले थांक्यू प्लीज राज आज मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि तुम्हेरी बोर बीवी से तुम्हें चुटकारा मिल गया है राज राज यह मैं क्या सुन रहा हूं बेटे तुम्हारी हरकुतों से तंग आकर सोनम तुम्हें डैबोस देना चाहती है लेकिन तुम तो उसे प्यार करते हो तुम्हें अपना गुरू समझते हैं तुमने ऐसा क्यों किया बेटे यह सब तुम्हारे वजे से वाव बढ़ बढ़ाओ बेटी को पाला को सा बंग लेके अंदर और उसके बाद शादी के बाद सदने के लिए चोड़ दिया साना चाल के अंदर हां अरे वो तो कम अखली थी लेकिन तुम तो अखली थी तुम रख सकते थे उसको लेकिन नई मैंने तुमको अपना गुरू माना और बड़ी बेटी की शादी के बाद रिटायर नहीं हुआ, लेकिन मेरी शादी करती ही रिटायर होकर भिंडी और आलूगाने के लिए चला किया गाओ के अंदर और याद है किस तरह से पीट पर हाथ मर कर मुझसे का, हां कि बेटे, I am proud of you, my son, I am proud of you मेरी बेटी खाली हाथ हाथ से जा रही है, और जब बच्य की हाथ मैं कुछ दो गही नहीं हो खाली आती जाएगी घर से इतना भी नहीं के मेने दो मेने के खर्चBayचन दे देते, लेकिन ना, Spring All feeling, and mismo time आपको क्यों वारू अंकल आप मेरे बड़े अंकल अंकल आपको क्यों वारू आप मेरे बड़े अंकल हमकी अंकल यह वह जाता है बच्टों से अंकल अंकल आपको अंकल आपको में तुम्हों कि मेरे घर के माम बोलने वाली हाँ चलती फृती बॉल्डोजर डैनसार के सडी हुई अंडी शराप फॉरूरू अंपर काम करो यहानर मेरे क्लाइन मिस्टर विनोत कालरा पर श्रीमतिक कविता महत्रें ने यह इलजाम लगाया है कि उन्होंने अटकर दिया है पर यह हाकिकत नहीं है यहानर ट्रेन के कंपार्टमेंट में मिस्टर आनन महत्रे की लाश के साथ एक शूसाइब नोट बरामाद हुआ है जिसमें ये साफ साफ लिखा हुआ है कि हालात से तंग आकर उन्होंने आत्मा हत्या की इनकी मलंपट्टी करवा दी बस शिरोड कर तू कितना जूट बोल रहा है भूल गया तेरा अक्टोबर सुबह 11 वजे तू कोट में था तुछ पर खुद रिश्वाद लेने का मुकदमा चल रहा था इंस्पेक्टर शिरोड करो क्या सच है यह रहनर जीप लेकिन मैं क्या क्य क्या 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 चुपरो इंस्पेक्टर शिरोड कर को हिरासत मिलिया जाए अधालत में जूटी गवाइद देने के जुर में इन पर मुकदमा चला जाए सर यह किसके साथ आए थे मुझे याद नहीं लेकिन हां इनके सर पर चोट आई थी और मैंने स्टीचेज ल देसाई कौन थे क्या बक्वास कर रहें आप अरे वो किसी और के साथ नहीं मेरे साथ ही थी हम हजबन भाई छुटी बनाने गए तो अगर आप बारा अक्टूबर से छुटिया मना रहें गोवा के अंदर तो तेरा अक्टूबर को विनोजी की पट्टिया किस ने की हाँ हा अगर मूड में क्या दो बोल में दो विकेड इरादा क्या है तेरा अफाई क्या होगे मुझे क्या हो गया मुझे मैं इतना सच्री बोल रहा हूं तूँ मानिंस साँ आज आप नहीं बोलोगे मैं कैसी लग रही हूं श्री देविया माधुरी सोब बताओ ना प्लीस सो शैतान की खाला लग रही हो आइसा बम लग रही है जो कभी भी पट सकता है तु तुम कमान में बच्चा लोग देखर कितना धर जाते होंगे। मीन सार। No, I am not mean! तुम बैटी हो तो यसा लगते है, जैसे कोई भैस पानी ने बैठ गई हो! तुम भे, I resign! Sir, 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 sir! Sir, में कैसा लग रहा हूँ? लग रहा हूँ बिल्कुल, धर्म जी जैसा? धर्म जी के इतनी बेज़ाती! अबे, तु धर्मेंदर नहीं तु बंदर लग रहा है! चलते फिर ते कुर्मूरे की को नी? दिन बर डुककर की तरह खाता रहता है, एक दिन फुग्गे की तरह फट जाएगा, पर तेरी लाश पड़ी होगी, उठाने के लिए कुली बुलाने पड़ेंगे, और कभी-कभी ना भी लियाकर भैसते, तेरे कपड़े ते बास मारते, पूरा स्टाफ परिशान रहता है तुससे, हॉस्पिटल में क्लोरोफर्म की जगा, अगर तेरे कबड़े सुंगा दी जाना है तो पेशन्ट कोमा में चले जाएगा, अबे पेट मद खीच, पेट खीचने के बावजूत तेरा पेट भाहर रहता है, मुर्दे के बाल कार देने से उसके वजन हलका नहीं हो जाता, मैं क्या बक्वास कर रहा हूँ, मैं क्या बोल रहा हूँ मेने कंट्रोल में, अबेट पू कंट्रोल में आजा हूँ, अन्ना तुझे काल के फिख दूँ हाँ, डालिंग, सोना, लव, मैं बेबी, तुम यह क्या कर रही हो, तुम चली जाओ इसे, आज की दिन मुझे कोई नहीं मिलेगा, प्लीज, प्लीज तुम चली जाओ इसे, मैं तुमसे बातवात करने नहीं आई हूँ, मैं सिर्फ इतना पुछने आई हूँ, कि तुमने डाडी से ऐसा क्या कह दिया, कि उनका बीपी लो हो गया, उनके लिए डॉक्टर बुलाना पड़ा, तो बुद्डा बच गया, मैंने तो सोचा था, कि अब तक निकल लिया होगा, क्या बखवास कर रहे हो, बखवास नहीं मैं सच बोल रहा हूँ, मैंने तो उनसे भी साफ-साफ कह दिया, कि मैंने उनके नाम और दॉलत के चकर में तुमसे शादी की थी, हाँ तुमारी पीचे में लट्टू बनकर इसलिए पड़ा हुआ था, तुमारे गाड़ी के सामें में जूट बूल कुदा था, मगर तुम्हें इतनी बेवकूफ लड़की हो, कि इतना छोड़ा से जूट नहीं पकड़ पाई, तर्बूज में काननाक मुफिट किये तुमारे बाफ की शकले की इंसान की में पूजा करता रहा, यह सोच करके वो मेरे जिन्दे की के चातरी बनेंगे, मगर तुमने, तुमने मेरे सर से चंप्राई कुल कर दिया, सब्मान और खुदारी के चक्कर में तुमने मुझे बदारी बना कर छोड़ दिया, और ने, I'm sorry, I'm sorry, Sona, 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 मुझे माफ कर दो, Sona, यह सकता है, शिट्टू, बेटे में आ रहा हूँ, अरे बया सुनो, जली सेन अंडर स्कूल चलो, ओ भाजी, तुसी मैने पैचाना? लड़ू सिंग, पाजी यह सी लड़ू सिंग है? जो भी जली चलो, जलो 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 जलो, मैनू सला दिती सी, क्या पाजी, कि रायदी टैक्सी जलाने इची फाइदा है, अपनी गड़्डी कर दी ना खरीदना? यार पहली बात तुमको यह अनिल कपूर हो, जो तुमारी शकल देखकर मैं पैचान लूू, तुमेर शकल के इस प्याइदना जलो कि अध्यारं देखको हैं। तुमको यहाद रखूगा? आफ तुमको मैंने शर्णा रखूगा? और दूसरी बात है कि तुमको मेने शला इसली दी होगी, लड़य।ुपाशी हुआ। ऑँ चिंटू, जुलाब लगए। अब चिंटू, टू, मेरे लाल। मेरे पीले, मेरे नीले। शूचला, जूचला programs चिंटू नहीं। तेरी विश कबूल कर दी। तेरी कॉनसी विश? आरे डाडी, कल रात को मेरे तूटेवे तारी को देखर विश किया, कि आप अभी भी जूत नहीं बुले। लो, इसे चात वपरवाले से विश कर दे था, कि तेरे डाडी मर जाए। सुबा से लेकर अभी तक आदी दुनिया मेरी दुश्मन हो गई है। बेटे, उपरवाले से बोल के तेरी विश कैंसल कर दे, औरना तेरी डाडी जो है ना? हाँ, वो चल पढ़ेंगे। अरे डाडी, कल रात को मेरे तूटे वे तारी को देखकर विश किया। अब दिन में तारी कास लाऊं। अच्छा बंदोबस किया है तुन्हे मेरे बेटा। चल जा खेल। बाई डाड। विश। ऐसा हो सकता है? यह वकील, कुरट के अंदा जच्चे सामने तेरे बहुत उल्टे सीधे पहिसरे ते बहुत चोड़ा देला था अभी पतली गली। चल भाई बुला, चाल। अबै ओए ओए कोड रिंग के खाली बोतल के मुड़े वे श्ट्रा। गिसी हुई कोला पुली चपल। यह देख, यह देख अरे सुबह सुबह ब्रैंडी मार के कोड गया था क्या अपने इविट्टे सुणा दिये अरे मेरा यखीन मानिये काला भाई मुस्ते जूट बोला नहीं जाना यारे चुपकर चुपकर तू तो इतना भड़ा जूटा है के मा के पेट से पैदा होकर पहला रोना भी जूट-मूट करोया होगा यह वकील, विनुत भाई को कुछ भी हुवन है इमान से इसके अंदर चेचिया है इस साम मूझ खोल के पेपन में कितरा पेट के अंदर नहीं दादिया कि वे शुखे वे छुआ रहे बासी उड़त के पापड तू क्या मुझे जब देखो गन के हुल पट्टी देता रहे था भूल गया उस दिन किस तरह से तरह को मेरी बीवी ने चबाट भारी थी खीच के दिन में तारह दिखा दिते फिपी सुद्र नहीं और क्या रही गन दिखाता रहे था रहा है चला पहुचो राज राज यह क्या करा हम तरह वेलविशर है अब कहा है क्या वेलविशर भै जब देखो तो लॉंडियों की तरह गन पॉइंट के पर नचाते रहे तो यह क्या है क्या बलाता उसकी तरह इंसान बना दिया गदा बनाते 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 लूग पठा बगएर सिंग बेल दसकुते पाल रखे अपने बगाल में अपने आपको शेर समझता है ते को राजबाई यह बात बोला मेरे को बाई जबान इला इला के बाई बोलता रहता है अबे बाई मान दो में मानूँ परगए इसमें इसका कुसूर नहीं है इस बिचाने का घर टूट गया हमारी वजए से इसकी बीवी से चोड़कर चली गई उपर ते आदमी इसे गन पाइपटर उठा के लिए है कोई भी पा क्या नहीं किया से हमारे लिए अपने आपको आठ तक लगा लिए तेरे भाई को बचाने के लिए इसे अपने तरीके से काम करने दे यार जास किमी दगान यू रिलाक्स ओके लिए राज पागल हो गया दिमाग खराब हो गया तरह प्रब्लम क्या बई है वो तेजपाल सबसे बड़ा जूट तो आप बोल रहा है तू बैट तो इदर अचल तुझे लगता है मैं जूट बोलता हूं बैट चल तूमसे कोई पैसा सवाल पूछ तुझे लगता जिसका जवाब मैं जूटी दूँगा चल पूछ मुझसे चीक है तो फिर बता मेरे बारे में तू अन्हें रहे बता मेरे बारे में कहते हैं तॉसन बड़ा बेवकूफ कि अपनी जिन्दगी में धेखा अभै अब जिस चार में बगर मतलब कि लोग किसे को पानी नी पिलाते वहां पर तुनी मुझे रहने के लिए अपनी फोली यड़ा तूचा कि मैं तुझे राजा हरी कर ली तब जाके मुझे बालू पड़ा कि तस साल मुंबई शेर में रहने के बावजुद तू पड़ा वकिल क्यों नी बन पाया और एक चालेंज वारो तू अगले दस साल भी रह लेगा ना इस शेर में तो उसी कोड के बाहर उसी घंबे के निचे खड़ा मिलेगा क्योंके नहीं मुझे तेरी बात का बिल्कुल बुरा नहीं लगा फोन दे दे मेरा बलकि मुझे तो आज बहुत खुशी है तू वाकई में सच भी बोल सकता है काश यह सच बोलने की आदर तुझे बहुत पहले पढ़ गई होती तो इतने बड़े घर में तूँ अकेला नहीं होता बहां भी घर छोड़के नहीं जाती चिट्टू तेरे साथ रहता राज मैं तुस्से हाँ जोड़के रिक्वेस्ट करता हूँ बचा ले अपने तूटते हुए घर को बचा ले एक और सच बोलू मोन यह तू ऐसे करता है न मेरे दिल करता है कि एक लाफा मारू खीच के हेलो हाई डाड मैंने आज रात को तूटते वे तारे को देखकर अपनी विश वापिस ले ली है अभी आप फिर से दिल खोल के जूट बोल सकते हैं उसकी कोई जुरूद नहीं बेटा अब मैं जो भी लड़ाई लड़ूंगा सच के साथ ही लड़ूंगा हाँ कि यानर वं माला कि जिस दिन आड़ महातरे का कटल हुआ मेरे क्लाइं मंबई में थे पर इसे यह साबित नहीं होता कि मेरे क्लाइं ने उनका कटल किया क्योंकि आनरे के जेव से निकली फैल वे चिटी ये सब थाबिद करती है कि उन्होंहोंने खुदखुशी की आनन महानन महात्रे के खुद कुशिक करने की वज़े थी उसकी बीवी की बेवफाई और बचली अब जेक्शन यूर अब जेक्शन यूर अब डिवेंस मेरे क्लाइंट के ओपर बेवन्याद इलजाम लगा रहे हैं वह एक नहायती शरीप बेवा को फद्नाम करने के कोशिश कर र कोई ऐसा खास आदमी जो उनके एपसेंस में आता था हाँ जी आता था कौन वो जो पतले से आदी बैठे है न वो करने आते थे मैं क्या बता हूं सब घर का दरवाजा बंधोने के बाद घर के अंदर क्या होता था क्या करता था मुझे नहीं वालू साब और ये जनाब जाते कब थे आनन भाई के आते ही फॉरन निकल लेते थे साब हां यूर अनर यह सचा है कि कला रात विराद आनन महात्र के घर जाता था लेकिन इनका घर खाले के आने की धंकी देने जाता नो यॉनर ये वाकई आनन महात्रे की बीवी से मिलने जाते थे मैं अदालत से रिक्वेश्ट करूगा कि काला भाई को कट घरे में बुलाया जाए आज आता था प्यार किया है कोई चोरी थोड़ी किये जी नहीं ये जूर बोल रहा है एक बात बताएए काला भाई आपके मिसिस महात्रे के साथ संबंध किस हद तक थे क्या बात कर रहो साब प्यार की भी कोई हद होती है क्या यूं समझो कि सारे अधे टूट गई थी साब एक लेडी कॉंस्टेबल को बुलाओ उसको बोलो यह औरत के साल लेडी बात रूम में जाए और चेक करें उसकी पीट पेक ऐसी जगा तीले जो बचपन में सिर्व उसके मावाप ने देखा है शादी के बाद उसके पती ने देखा और रोमांस के टेटा माप उन ने देखा है प्रोस्टेकुशन के पास कोई और दलील कोई सबूत बाकी है हाँ योर अनर है लेकिन उसे पेश करने के लिए मैं चोटा सा ब्रेक चाता हूं सर ओके टाइम इस ग्रांटे जब भी ब्रेक लेता है कोई न कोई कांड करता है इसमें नजर रखनी बढ़ेगी यार मोहन प्यारे यह कितनी बड़ी मुश्किल की बात है जब तक मैं जूट की जंग लड़ रहा था तब तक मेरे पास जूटे गवा और जूटे सबूतों की लाइन लगी हुई थी और आज जब मैं सच के खून को खुदकुशी साबित करके उसकी बीवी को बच्चलन साबित कर दिया अरे भाईया आजकल यही होता है सच की लडाई लडने वालों के साथ हो सकता है आपने ये रिपोर्टर रजट का भी एक्सिडेंट ना हुआ हो बलकि उसका मर्डर हुआ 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 ह नहीं कि खुष बहुत जरी बात करनी है रही है वहाँ धक वाद में एकुछ दूरत राज ये कैसिथ किस की है कैसे मौन थुरूख मैं आया तारा तारा तो म यहां क्या करनने आई हो मैं तुमहारी शकल भी नी देखना चाहती हूँ दोंत जो foremost से मैं भी कोई तुमारे सामने बुगी-बुगी शो करने के लिए निया हूँ मैं तो अपना कैसेट लेने के लिए यह आई आपके लिए पूरा कबड मेरी गिफ्टों से ख़़ा हुआ है हां इनमेंसे आधी चीदे भी मैंने अपनी बीवी को दी होती ना तो जिंदीगी भर मेरे गाल चुमती रहती लेकिन नहीं अरे सड़क के ओपर से कभी गजरा भी नहीं लेकर दिया मैंने अपनी बीवी को पता नहीं का ये क्या लव लेटर समाल कर रखे हुए पेट बर-बर हो जाएगी मेरा क्या बेटर साला बेशने मादी अपनी अपनी पीछे के रास्ते से जाओ अले हो वाकील साब इतने जल्दी कही जा रहे है घुर डिवाकिल बदलिकी ओठ आपे तेरे पुनकर पाखड़ को आधी एट में आय deception में आगा हो तुमदबा खे भागा होगने के दुम आगा है अरे वकेल, अरे भाई भागने का काम चोर लोग का है, वकेल लोग का नहीं यार, यह क्या लगाला, खड़े रहना बात सुनना यार एक बात बताओं, जब दस आदमी मिलकर एक आदमी का पिछा कर रहे होते हैं, तो दसों को एकटा लेना बढ़ा जरूरी होता है, वरना क्या होता है माल में? मैं अकेला है, अकेला है, अकेले को बहुत मादर है, यह मैं दिमाग के जगा हात्ताओं की लडा रहा हूं मैं अकेल! एक रहागा दो अजब कर दो दो जब कि अपरागा आपके प्रोक प्रोक आ गई तु ए मेरा मत में कि आ गई तुम बेशरम अरी है थैंक्यू अ उफ तुम लड़कियों के अदाये आखिर हम क्यों ना फज्जाए जल्दी जलो यौनर ये अदालत है कोई टीवी का गेम शो नहीं जहां हर वक्त ब्रेक लिया जाए और कब तक आप राज मलात्रा को प्रेक देते रहेंगे मेरी अदालत से गुजारिश है अब बिना इंतिजार किये इस केस का फैसला सुनाए जाए यहूनर थैंक्यू एड़ोकेट राज मलात्रा का एक घंडायन जार करने के बाद अदालत इस नतीजे पर पहुंची है कि अब उनके पास अदालत के सामने पेश करने के लिए कोई भी दलील या सबूत बाकी नहीं बचे लेहाजा अदालत ये फैसला सुनाती है कि इससे पहले के अदालत किसी नतीजे पर पहुंचे है मैं अपने पास मौचूद इस सबूत को आपके सामने पेश करना चाहता हूं सर ये ये क्या है भाई ये क्या है हाँ! जूँआ, पुँआ! ये… ये क्या करती है आपने? इसको भाणा लाग! मैं ने जो डरा धमका के मकान खाली करने के लिए का था आपने मर्डर कर दिया इसका तुम कर दो लूगा इस तरह से मजूमों के बात जो तुम लगा आप अपना ल Cambral का अवाद ´पना खडकर नह में झाचाँ हॉआ gli नह अ जुख खर गुख खर अजग जड़ काला है जुते कान करना बम की उतम तंद नहीं कले लगए लोहाँ की नहींड smo svenेfree छाला हे जुटेका है झीय काला मुहां है झुते का पलूब का पल Уद जाला है जुटेका मैं उडेशन कि कहें, वाके, जीत कोई मैं जीत कोई, सच्च, हाई मेरा बेटा बापप कहा है, राज, वह ज्आ कहीं में स्वास्टर, जयार, यार पसीन पहुच रहा हुश्छ करें कि दिग्डिटी नहीं है डिग्डिटी कैसे नहीं है कमाल अदमिया अरे भाभी देख रहा हूं आपकी बाभी आई हुए तो के नाचू नाचना हता है तुम अपनी लाइब सुधर हो पहले अब इस तरह से मुस्करा के देखती रहोगी कि गले भी लगोगी मेरे इसे लग रहे हैं जैसे एसान कर रही है मुझपर होष में और सबर्दार जो दुमारा घर चुट की जाने की कोशिश कीfight अब एक भाई शराफत हो गई कोड़ो होगी अब मुस्किन ने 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 होश करो खोड़ो कोटे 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 झाल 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 झाल